हेलो स्टूडेंट, मैं डॉक्टर आयुष पारीक, आप सभी का welcome है GURUNEETi के अंदर। तो स्टूडेंट, हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे यूनिट नंबर थर्ड ह्यूमन फिजियोलॉजी के अंदर। इस यूनिट थर्ड में दो टॉपिक्स हम डिस्कस करने वाले हैं, एक का नाम है डाइजेस्टिव सिस्टम और एक का नाम है रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो चलिए समझते हैं कि हमें कैसे सही ऑप्शन तक पहुँचना है और उन क्वेश्चंस को कैसे हैंडल करना है जो कई बार हमारे पढ़े हुए से बाहर आ जाते हैं या फिर कई बार कुछ ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं जो हमें क्लिक नहीं होते। तो कैसे हमें एलिमिनेशन मेथड अपनाना है, कौन से ऐसे क्वेश्चंस है जो सीधे एनसीईआरटी से, तो उन्हें कैसे अटेम्प्ट करना है। तो हमारा मोटिव ये रहेगा, ये क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, आप सभी ने इनको सॉल्व कर रखा होगा। तो हाँ, यहाँ पर मैं आपको टॉपिक का फालतू ज्ञान दूँ, इससे अच्छा है हमारा मोटिव ये रहेगा मेरा कि मैं आपको यहाँ पर ये सिखाऊं कि सही ऑप्शन तक पहुँचा कैसे जाता है अपनी नॉलेज से, जो आपने पढ़ा है उसे कैसे रिकॉल करते हैं ऐसे क्वेश्चंस के अंदर। हर क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक पर्टिकुलर तरीका होता है। चलिए देखिए, ये डाइजेस्टिव सिस्टम का क्वेश्चन यहां से स्टार्ट हो रहा है। तो इसमें देखिए, select the correct match of the digested products in human given in column 1 with their absorption site and mechanism in column second. मानवों में पाचन उत्पादों को कॉलम सेकंड में दिए गए अवशोषण स्थल एवं अवशोषण प्रणाली के सही मिलान को चुनिए। तो यहां पर आपके सामने दो कॉलम है, तो कॉलम वाले क्वेश्चंस जो हैं वहां पर आपको क्या करना है, मिलान जो है वो सही चूज करना है। मतलब कॉलम में दो तरह के क्वेश्चंस आते हैं, ये देखिए इसमें आगे कोई ऑप्शंस नहीं है, यही आपके सामने ऑप्शंस है। कॉलम में ज्यादातर क्वेश्चंस में मैचिंग आती है कि आपको दो कॉलम दे देगा और उनको मैच करके आपको सही आंसर तक पहुँचना है। पर यहाँ पर आपसे क्या पूछा है, कॉलम वन और कॉलम टू, दो कॉलम है, एक तरफ तो क्या दे रखे हैं, वो प्रोडक्ट्स दे रखे हैं जो डाइजेस्टेड प्रोडक्ट्स हैं जिनका डाइजेशन हो सका है, और दूसरा दे रखा है कि उनका एब्जॉर्प्शन होता कैसे है और उनका मैकेनिज्म ऑफ एब्जॉर्प्शन क्या होता है। जिसमें सही मैचिंग दे रखी है वो आपको क्या करना है, चूज करना है। तो ये क्वेश्चन फाइनली एब्जॉर्प्शन वाला जो हमारा पार्ट है वहाँ से आया है। तो देखिए, पहला बोल रहा है ग्लिसरॉल और फैटी एसिड, ठीक है, ग्लिसरॉल और फैटी एसिड, और कॉलम सेकंड में क्या दे रहा है, ड्यूडेनम मूव एज काइलोमाइक्रोन, ठीक है। अब ग्लिसरॉल फैटी एसिड यानी फैट वाले प्रोडक्ट्स हो गए, ड्यूडेनम स्मॉल इंटेस्टाइन हो गई। अब जैसे ही काइलोमाइक्रोन आपने सुना होगा तो आपके दिमाग में क्लिक हुआ होगा कि काइलोमाइक्रोन तो क्या है, प्रोटीन कोटेड फैट वेसिकल्स हैं जो इंटेस्टाइनल सेल्स हैं, जो लाइनिंग बनाते हैं ब्रश बॉर्डर सेल्स, उनके अंदर बनती हैं। पर यहाँ इसने क्या बता दिया कि ड्यूडेनम में बता दिया और ऐसे बता दिया कि मूव हो रहे हैं, मतलब एब्जॉर्ब हो रहे हैं किसकी फॉर्म में, काइलोमाइक्रोन की फॉर्म में। गलत हो गया।
ठीक है, आप जानते हैं फैट के एब्जॉर्प्शन में पहले मिसेल्स बनते हैं ल्यूमन में, फिर then अंदर जाकर के दोबारा ट्राइग्लिसराइड बनता है और उसके चारों तरफ प्रोटीन की लेयर आती है जिसे हम काइलोमाइक्रोन कहते हैं। तो पहला हमारा मैचिंग नहीं हो रहा। कोलेस्ट्रॉल, माल्टोज, माल्टोज ये तो पूरी तरह से ही गलत हो गया, डाइसैकेराइड है, ठीक है, ये वापस फर्दर ब्रेक होगा, ठीक है, ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज में, तो इसका एब्जॉर्प्शन होगा नहीं। और यहां पर भी देखिए आप लार्ज इंटेस्टाइन में एब्जॉर्प्शन बता दिया तो पहले ही हो जाता है, तो ये भी आपका क्या हो गया, गलत हो गया। ग्लाइसिन, ग्लाइसिन जो है आपने पढ़ा होगा बॉटनी में, अमीनो एसिड्स बायोमोलिक्यूल्स वाला जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करते हैं, तो ग्लाइसिन कौन है, अमीनो एसिड है, ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट है। अब यहां पर ट्रिक इतनी सी है कि सबका सब तरह से होता है लगभग एनसीईआरटी के अंदर। अगर आप देखोगे तो अमीनो एसिड और कार्बोहाइड्रेट का एक्टिव भी बताया है, फैसिलिटेटेड भी बताया है और पैसिव डिफ्यूजन भी बताया है। तो यहां पर आप देखिए ग्लाइसिन और ग्लूकोज में स्मॉल इंटेस्टाइन बता रहा है, बिल्कुल सही बात है, एक्टिव एब्जॉर्प्शन बता रहा है, तो ये बात यहां पर आपकी क्या हो गई, सही हो गई। यहां पर फ्रक्टोज और सोडियम, सोडियम का इसने पैसिव एब्जॉर्प्शन बता दिया, इसलिए ये हो गया गलत। तो इसमें यहां पर हमें गलती कैसे पकड़ में आई, काइलोमाइक्रोन से, क्योंकि काइलोमाइक्रोन अंदर बनती है। यहां हमें गलती कैसे पकड़ में आई, माल्टोज से, क्योंकि माल्टोज पूरी तरह से डाइजेस्टेड प्रोडक्ट नहीं है, ठीक है। यहां हमें गलती कैसे पकड़ में आई, सोडियम से, क्योंकि सोडियम आयन जो है वो कैरियर आयन के तौर पर एक्टिवली एब्जॉर्ब होता है। हमेशा ध्यान रखिएगा, सोडियम ज्यादातर अगर आप इसका रीएब्जॉर्प्शन पढ़ेंगे तो भी एक्टिव है और एब्जॉर्प्शन पढ़ेंगे तो भी एक्टिव है। तो यहां हमारी गलती इस तरीके से आ गई। ये बिल्कुल सही मैचिंग हो रही है कि ग्लाइसिन एक अमीनो एसिड हो गया और ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट का एंड प्रोडक्ट हो गया, और इनका एब्जॉर्प्शन स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है और कैसा एब्जॉर्प्शन होता है, एक्टिव एब्जॉर्प्शन होता है। तो यहां पर हमारा जो सही आंसर आ गया वो आपका कौन से नंबर पर आ गया students, third number is the correct answer. ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। The initial step in the digestion of milk in human is carried out by, मानवों में दूध के पाचन की आरंभिक क्रिया किसके द्वारा की जाती है? अब देखिए मानवों में यहां पर बात कर रहा है initial step in the digestion of milk in human is carried out by. अब यहां पर आपके सामने एडल्ट और इन्फेंट नहीं दे रखा, यानी कि शिशु में पूछा है या वयस्क में पूछा है, ये जानकारी यहां पर हमें नहीं दे रखी। हमें इतना पता है कि दूध के पाचन में यानी मिल्क के डाइजेशन में जो इन्फेंट्स होते हैं उनमें कौन रोल प्ले करता है, रेनिन रोल प्ले करता है। मिल्क के अंदर जो कैसीन प्रोटीन होता है उसको ब्रेक डाउन करने के काम जिम्मेदारी किसकी है, रेनिन की है, डबल एन वाला।
ठीक है, तो इसमें हमें फिर अब ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, ऐसे क्वेश्चंस फ्लैट है, इसमें कंफ्यूजन नहीं क्रिएट किया इसने जानबूझ करके भी, क्योंकि अगर करता तो ये आपसे कुछ और इसको घुमाता। तो एक सिंपल क्वेश्चन है, एनसीईआरटी से आया हुआ, तो इसमें सीधा आंसर जो हमें नॉलेज है पहले से उस पर हमें पूरी तरह से यकीन करना है कि रेनिन करता है। ठीक है, अब आप इसमें दिमाग लगाओगे कि एडल्ट्स में तो पेप्सिन है ना, आगे जाके कर्डिंग ऑफ मिल्क काइमोट्रिप्सिन हो जाता है, तो यहाँ दिमाग आपको फ्लैट इंफॉर्मेशन क्या है कि रेनिन करता है इनिशियल स्टेप मिल्क का डाइजेशन। मिल्क के डाइजेशन में जब भी बात आती है, जब आपने किसको ध्यान रखा है, रेनिन को देखा है, तो सीधा आप यहाँ पर आंसर पे जा सकते हैं ऐसे क्वेश्चंस के अंदर। ठीक है, तो इसमें करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, third option. Fructose is absorbed in blood through mucosa cell of intestine by the process. Fructose की आंत्र की श्लेष्मा कोशिकाओं के माध्यम से रक्त में अवशोषित किया जाता है, इस प्रक्रिया को कहा जाता है। तो पर्टिकुलरली स्टूडेंट्स फ्रक्टोज के रिगार्डिंग बात हो तो इस एडिशनल इंफॉर्मेशन को आप लोग आपके जहां पर एनसीईआरटी में एब्जॉर्प्शन ऑफ डाइजेस्टेड प्रोडक्ट्स बता रखा है वहां पर आप इसको नोट कर सकते हैं। फ्रक्टोज की यहां पर बात कर रहा है स्टूडेंट्स, तो फ्रक्टोज की बात करेगा तो आंसर जाएगा फैसिलिटेड डिफ्यूजन, यानी कि थर्ड में हमारा आंसर चला जाएगा सेकंड ऑप्शन। अब फैसिलिटेड या हिंदी में जिसको हम कहते हैं सुसाध्य परिवहन, ये क्या होता है? तो देखो इसका सिंपल सा तीन प्रकार के हैं ये। बहुत ज्यादा भीड़ है बाहर, एक इस तरह से समझते हैं, ये सेल के अंदर की तरफ का पार्ट हो गया और ये बाहर का लूमन हो गया, ठीक है, ये लूमन हो गया। अब यहां पर बहुत ज्यादा भीड़ है, कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा है, ठीक है, और हाई टू लो सेल के अंदर चले गए बिना कोई पैसे दिए, कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा थी, ठीक है, भीड़ लग रही थी बाहर, अंदर की तरफ खाली था तो इधर से चले गए, मूव हो गए, तो ये हो गया सिंपल डिफ्यूजन। सेम केस, भीड़ बहुत ज्यादा है, ठीक है, अंदर ही जाना है, पर सीधे तौर पर अंदर घुसना मुश्किल हो रहा है, तो ये जो यहां पर जिनका एब्जॉर्प्शन होना है, ये मॉलिक्यूल्स किसकी मदद करते हैं, कैरियर प्रोटीन की मदद लेते हैं। कैरियर प्रोटीन इनको एक प्रकार से फैसिलिटी दे देता है कि आपको अगर सीधे जाने में दिक्कत हो रही है तो आप मेरे अंदर से होते हुए चले जाओ, मतलब इनको क्या दे दी, एक सुविधा दे दी, पैसे इसमें भी खर्च नहीं हुए, समझ रहे हो, पैसे इसमें भी खर्च नहीं हुए, यानी एटीपी का खर्चा नहीं हुआ, तो एक प्रकार का कैसा हो गया, पैसिव। पर क्योंकि कैरियर प्रोटीन ने फैसिलिटी प्रोवाइड की थी, इसीलिए इसको हमने नाम क्या दिया, फैसिलिटेड ट्रांसपोर्ट। तो जब भी फ्रक्टोज के रिगार्डिंग बात हो तो ध्यान रखिएगा क्या जाएगा आंसर, फैसिलिटेड ट्रांसपोर्ट। इसी वजह से इसमें सही आंसर कहां पर आया, second option is the correct answer. Next, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, गैस्ट्रिक जूस के बारे में बात कर रहा है, इन्फेंट के, पर्टिकुलरली इन्फेंट का आपको दे दिया तो क्लिक होना चाहिए, रेनिन तो आएगा, कौन सा वाला रेनिन आएगा, जिसमें डबल एन आते हो, ठीक है। चलो, पेप्सिनोजन लाइपेज, रेनिन। भाई देखो ऐसा तो है नहीं ना कि बच्चों में केवल रेनिन निकलता हो, पेप्सिन नहीं निकलता हो, पेप्सिनोजन भी निकलता है। तो पेप्सिनोजन, लाइपेज, रेनिन, ये कॉम्बिनेशन करेक्ट लग रहा है। गैस्ट्रिक लाइपेज होता तो और अच्छा होता, जठर लाइपेज होता तो फिर भी आगे चलते हैं। अमाइलेज का तो कोई लेना देना ही नहीं है, तो ये तो बिल्कुल गलत हो गया। माल्टेज का कोई लेना देना नहीं है, न्यूक्लियेज नहीं होते, नहीं होते ना, कहां होते हैं। और अगर आप देखोगे तो अमाइलेज है, आगे रेनिन तो आ गया इसमें, पर अमाइलेज के कारण गलत हो गया, यहाँ पे माल्टेज के कारण गलत हो गया, और इसमें तो बिल्कुल ही रेनिन नहीं है। तो कितनी जल्दी से हम इसके आंसर तक पहुंच सकते हैं, अमाइलेज, माल्टेज, न्यूक्लियस, क्योंकि आप लोग जानते हैं गैस्ट्रिक जूस के अंदर कोई भी कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्टिंग एंजाइम नहीं होता, न्यूक्लिक एसिड डाइजेस्टिंग एंजाइम नहीं होता, कोई भी डाइसैकेराइडेजेस नहीं होते, केवल क्या होते हैं, प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम्स होते हैं और स्मॉल अमाउंट पे फैट डाइजेस्टिंग एंजाइम होते हैं। तो सही आंसर हमें कहां मिल गया इसमें, first option is the correct answer. अब ये क्वेश्चन AIPMT 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है। अब ये थोड़ा सा आउट ऑफ फोकस क्वेश्चन था क्योंकि एनसीईआरटी में इसका कंटेंट नहीं दे रखा, तो आप लोग इस तरह से ध्यान रख सकते हैं इनको। ये पूछना चाह रहा है कि जो गट होती है काऊ की और बफेलो की, इनमें क्या पाया जाता है। गट का मतलब हो गया एक तरह से उसकी जीआई ट्रैक्ट की बात कर रहा है। तो देखिए गाय, भैंस, भेड़, बकरी, ये सब कौन होते हैं, ये सब होते हैं रूमिनेंट्स। रूमिनेंट्स के अंदर मिलता है हमें कंपाउंड स्टोमक, ठीक है। कंपाउंड स्टोमक के अंदर स्टोमक के चार पार्ट होते हैं, कौन कौन से होते हैं, रूमन, रेटिकुलम, ओमेजम और एबोमेजम। ये आपको याद नहीं करना, मैं जस्ट समझाने के लिए बता रहा हूँ। रूमन, रेटिकुलम, ओमेजम, एबोमेजम। तो जो रूमन होते हैं ना, इसमें बहुत सारे बैक्टीरिया, फंजाई, ठीक है, ये प्रोटोजोन्स, ये सभी इस रूमन के अंदर पाए जाते हैं, क्योंकि यहां पर ये इनका जो खाना है, उनके खाने में जो ग्रीन फॉडर है, इनको डाइजेस्ट करने के लिए एंजाइम्स सीधे तौर पर यहां पर जो एनिमल है वो खुद नहीं बनाता, तो ये बैक्टीरिया उसकी क्या करते हैं, मदद करते हैं, ठीक है। तो उन्हीं में से एक ग्रुप है मिथेनोजेंस। मिथेनोजेंस जो है वो इस डाइजेशन के प्रोसेस के दौरान मीथेन गैस का भी क्या करते हैं, फॉर्मेशन करते हैं। अब इस क्वेश्चन को अगर आपको क्लिक करना हो कैसे, तो देखो आपने गोबर गैस पढ़ी होगी, गोबर गैस कौन सी है? मीथेन। गोबर कौन करती है? गाय भैंस। तो मीथेन से मिलता जुलता वर्ड कौन है? मिथेनोजेंस। इसको बोलते हैं हम लॉजिकल तुक्का लगाना। ऐसे क्वेश्चंस जिनमें आपको बिल्कुल नहीं आता हो कुछ भी, तो आप इस तरह से रिवर्स वे में सोचा जा सकता है आपको, ठीक है। तो मिथेनोजेंस जो है ये इसका करेक्ट आंसर है। ये ग्लोबल वार्मिंग का भी एक बहुत बड़ा दिलचस्प एक स्टडी आई थी कि जो रूमिनेंट्स एनिमल्स हैं पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड, ये भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं मीथेन प्रोडक्शन के अंदर, क्योंकि ये क्या रिलीज करते हैं? मीथेन करते हैं। और आप लोग जानते हैं मीथेन कैसी गैस है, एक तरह की ग्रीन हाउस गैस है, ठीक है। एक एडिशनल बात मैंने आपको बताई। तो सही आंसर हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा? First option is the correct answer. चलिए AIPMT 2015 का क्वेश्चन है, कौन सा कथन गलत है? Which of the following statement is not correct. ऐसे क्वेश्चंस में करेक्ट है या नॉट करेक्ट है उसमें आप पहले गोला बना लो ताकि आपको हाईलाइटेड रहे कि ये किसकी बात कर रहा है, नॉट करेक्ट की बात कर रहा है, ना कि किसकी कर रहा है, करेक्ट की बात कर रहा है। Oxyntic cells are the present in the mucosa of stomach and secrete hydrochloric acid. Oxyntic अल्मजन कोशिकाएं आमाशय के म्यूकोसा में स्थित होती हैं तथा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का स्राव करती हैं। ये सारी सेल्स जो है गैस्ट्रिक ग्लैंड में लोकेटेड होती हैं और गैस्ट्रिक ग्लैंड जो है वो म्यूकोसा के लेमिना प्रॉपरिया वाली लेयर में पाया जाता है और गैस्ट्रिक पिट द्वारा वो जो लूमन है, जो कैविटी है स्टोमक की, उसमें खुलता है। तो ये बात यहां पर आपकी क्या हो गई, सही बात हो गई, पर हमें गलत छांटना है। Acini are the present in pancreas and secrete carboxypeptidase. Acini pancreas में पाई जाती हैं और किसका सिक्रेशन करती है, कार्बोक्सी पेप्टाइडेज का, ठीक है। अग्नाशय में स्थित होते हैं और कार्बोक्सी पेप्टाइडेज का स्राव करते हैं। एक बार पढ़े तो ये बात सही लग रही है, पर करते कौन से हैं, प्रो कार्बोक्सी करते हैं। फिर भी हमें आगे पढ़ना पड़ेगा अगले ऑप्शंस में। ब्रूनर ग्लैंड जो है वो सब म्यूकोसा में पाए जाते हैं, किसके, स्टोमक के, और पेप्सिनोजन का स्राव करते हैं। ये बात यहां पूरी तरह गलत हो गई क्योंकि ब्रूनर ग्लैंड जो है वो सब म्यूकोसा के अंदर तो पाए जाते हैं, पर किसके, ड्यूडेनम के। और इनका काम क्या होता है, इनका काम होता है एक तरह से म्यूकस, वाटर, बाइकार्बोनेट इनको बनाना, ताकि जैसे ही अम्लीय खाना जिसको हम काइम कहते हैं, पाइलोरिक स्फिंक्टर के खुलने के बाद जब ड्यूडेनम में आता है तो ब्रूनर ग्लैंड के जो सीक्रेशंस हैं, जो स्राव हैं, वो उसकी अम्लीयता को कम करने में मदद करते हैं। तो ये यहाँ पूरी तरह क्या हो जाता है, गलत। तो अब मैंने जैसे आपको बताया कि पेंक्रियाटिक जूस में कार्बोक्सी पेप्टाइडेज होता है, पर सीधे नहीं होता कभी भी, इनएक्टिव फॉर्म में होता है। किस फॉर्म में होता है, प्रो कार्बोक्सी पेप्टाइडेज। तो हालांकि देखा जाए तो सेकंड ऑप्शन भी अगर हम पढ़े तो हमें गलत लग रहा है, पर ज्यादा गलत कहां आ गया, ये तो सरासर गलत हो गया।
ठीक है। चौथा, गॉबलेट सेल म्यूकोसा में प्रेजेंट है, म्यूकस सिक्रेट करते हैं, सही बात हो गई। तो ये पूरी तरह से गलत हो गया यहाँ पर थर्ड ऑप्शन, इसलिए हम किसके साथ जा रहे हैं, थर्ड ऑप्शन के साथ जा रहे हैं। और सिक्स्थ में हमारा आंसर हो जाएगा third option is the correct answer, क्योंकि क्या पूछा है हमसे, गलत पूछा है। अब ज्यादा दिमाग लगाने वाले ये भी सोच सकते थे कि प्रोकार्बोक्सी आना चाहिए था, है ना, पर ज्यादा गलत थर्ड हो गया। The primary dentition in human differs from the permanent dentition in not having one of the following type of teeth. मानव में प्राथमिक दंत विन्यास स्थायी दंत विन्यास से इस नाते भिन्न है कि प्राथमिक दंत विन्यास में निम्नलिखित में से कौन से प्रकार के दांत नहीं होते। देखिए, ये बात कर रहा है इंसानों में दंत विन्यास यानी डेंटिशन की। तो आप ध्यान से जानते हैं कि ह्यूमन में दो प्रकार के दांत पाए जाते हैं। पांच साल से कम उम्र के बच्चों में पाए जाते हैं टेम्परेरी टीथ, ठीक है, और फिर ज्यादा में इक्कीस तक आते हैं, छह से इक्कीस के बीच में आते हैं परमानेंट टीथ। तो ये कह रहा है कि प्राथमिक में ऐसे कौन से दांत हैं, ऐसे कौन से दांत नहीं है जो कि सेकेंडरी में है। तो आप अगर हम बेसिक्स लिखे जो आपको नॉलेज है, आप लोग ये डेंटल फॉर्मूला सब लोग जानते होंगे, डेंटल फॉर्मूला लिख रहा हूं मैं, कुछ भी नहीं लिख रहा। इंसाइजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर। इंसाइजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर, ये हमारे एडल्ट्स का है डेंटल फॉर्मूला, two one two three, two one two three. अब यहां पर अगर हम लोग बात करें किसकी, बच्चों की, तो उनमें क्या होता है स्टूडेंट्स, उनमें आपकी प्रीमोलर नहीं पाए जाते, और जो मोलर्स होते हैं उनमें भी कौन सा वाला मोलर एब्सेंट होता है, जो थर्ड मोलर है ये नहीं पाया जाता। तो यानी कि बच्चों का अगर मैं डेंटल फॉर्मूला लिखूंगा तो बच्चों की मैं अगर बात करूंगा डेंटल फॉर्मूले की, तो वहां पर आएगा two one zero two, two one zero two. यहां पे हमारा डेंटल फॉर्मूला क्या था इसके according, two one two three, two one two three, तीन मोलर, पर यहां कितने हैं, दो ही है। यहां कैनाइन कितने हैं, प्रीमोलर कितने हैं, दो, पर यहां कितने हैं, जीरो। तो कौन से दांत हैं जो नहीं पाए जाते, ये पूछना चाह रहा है। तो यहां पर देखिए मोलर भी नहीं होता, पर थर्ड मोलर एक ही है, पर प्रीमोलर कितने हैं, दो। तो कौन से नहीं है एग्जैक्टली में, कौन से नहीं है, अगर दांतों की बात करें, मोलर की बात करें तो दो मोलर तो है ना एटलीस्ट, पर नहीं है, बिल्कुल ही नहीं है। वो कौन सा वाला है, प्रीमोलर। आंसर क्या चला गया, सेकंड ऑप्शन। क्योंकि आप बच्चों को बुला करके देखोगे, बच्चे इधर आ, तेरा मुंह खोल, टॉफी देता हूं, प्रीमोलर देखोगे नहीं। पर इसमें एक और ट्विस्ट है, प्रीमोलर के सॉकेट में आपको दांत तो मिलेंगे, पर वो दांत होंगे आपके मोलर। इसकी बात अभी हम नहीं करेंगे यहाँ पे, क्योंकि ये थोड़ा सा क्लासेस में हम लोगों ने डिस्कस किया है, आपको ध्यान है। तो ये क्वेश्चन आंसर फ्लैट है इसका, क्या है, कौन से दांत नहीं पाए जाते, प्रीमोलर। तो सेवन में आंसर कौन सा आ गया, second option is the correct answer. चले आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
वह एंजाइम जो सक्कस एंटेरिकस यानी आंत्र रस में मौजूद नहीं होता, the enzyme that is not present in succus entericus. सबसे पहले तो सक्कस एंटेरिकस है क्या? ब्रश बॉर्डर सेल्स जो हैं इंटेस्टाइन के जो लाइनिंग पर मौजूद हैं, उनके द्वारा जो बनाया गया जो जूस है, जिसे हम इंटेस्टाइनल जूस भी कहते हैं, उनके द्वारा जो सीक्रेट किए जाती हैं चीजें, उन्हें हम कहते हैं सक्कस एंटेरिकस। इसके अंदर आप गॉबलेट सेल का म्यूकस भी मान सकते हैं, इसमें ब्रश बॉर्डर सेल्स के द्वारा बनाए गए एंजाइम्स भी आ जाते हैं, ठीक है। तो उनकी बात कर रहे हैं, तो ब्रश बॉर्डर सेल्स एंजाइम्स जो बनाते हैं उनमें ये पूछ रहा है कि ऐसा कौन सा एंजाइम है जो नहीं पाया जाता। तो देखिए सक्कस एंटेरिकस के जो एंजाइम्स होते हैं उनमें आपको सिंपल एंजाइम्स देखने को मिलेंगे, जैसे माल्टेज बिल्कुल देखने को मिलेगा, न्यूक्लियोसाइडेज देखने को मिलेगा, ठीक है, लाइपेज देखने को मिलेगा जिसका पर्टिकुलर नाम हो जाएगा इंटेस्टाइनल लाइपेज, पर न्यूक्लियस देखने को नहीं मिलेगा आपको। ये जो न्यूक्लियस है ये आपको देखने को मिलेगा पेनक्रिएटिक जूस में, ठीक है। पेनक्रिएटिक जूस में क्या प्रेजेंट होगा? न्यूक्लियस। और जो सक्कस एंटेरिकस है जिसको हम इंटेस्टाइनल जूस कहते हैं, इसमें आपको देखने को मिलेंगे कौन-कौन से? न्यूक्लियोसाइडेज और फिर न्यूक्लियोटाइडेज, ये आपको देखने को मिलेंगे। और न्यूक्लियस जो है ये आपको देखने को नहीं मिलेगा, ये बात आप लोग ध्यान रखना है ना। न्यूक्लियस का काम होता है, जैसे डीएनए है तो डीएनए को, डीएनए किसका पॉलीमर है? डीएनए आरएनए क्या है? Nucleic acid. Nucleic acid किसके पॉलीमर होते हैं? न्यूक्लियोटाइड्स के पॉलीमर होते हैं। तो न्यूक्लियस एंजाइम क्या करता है? खोल देता है। किसमें? जैसे डीएनए के साथ रिएक्शन करेगा तो उसे किसमें तोड़ देगा? न्यूक्लियोटाइड्स में। न्यूक्लियोटाइड्स जो है फिर वो किसमें टूटेंगी? न्यूक्लियोसाइड्स में। उनको तोड़ने का काम कौन करेगा? न्यूक्लियोटाइडेज। और न्यूक्लियोसाइड में प्लस फॉस्फेट ग्रुप जो है वो अलग हो जाएगा, और फिर लास्ट में न्यूक्लियोसाइडेज किसमें तोड़ देगा? पेंटोज शुगर और नाइट्रोजन बेस के अंदर। तो सारे एंजाइम मिलेंगे पर आपको क्या नहीं मिलेगा? न्यूक्लियस नहीं मिलेगा। इसलिए आंसर यहाँ पे कौन सा आ गया? Second option is the correct answer. तो एट्थ में आंसर आ गया सेकंड ऑप्शन। नाइन्थ में चलते हैं। Which of the following guards the opening of hepatopancreatic duct into the duodenum? निम्नलिखित में से कौन सी संरचना यकृत न्यास की वाहिनी के ग्रहणी में खुलने वाले रंध्र की देखभाल करती है? बहुत आसान सा क्वेश्चन है, आप सभी आंसर जानते हैं। Sphincter of Oddi. Sphincter of Oddi किसको गार्ड करता है? हेपेटोपैनक्रियाटिक डक्ट को गार्ड करता है। इलियोसिकल वॉल्व ये किस किस के बीच में है? इलियम के बीच में है और किसके बीच में है? आपके सीकम के बीच में। पाइलोरिक स्फिंक्टर ये स्टोमक का जो पोस्टीरियर पोर्शन जो ड्यूडेनम में खुलता है उसके बीच में है, ठीक है। सेमिलुनर वॉल ये आपके हार्ट में है। तो इसमें आंसर हमारा कहां आ गया? Third option is the correct answer.
In stomach gastric acid is secreted by, ठीक है, गैस्ट्रिक एसिड कौन सीक्रेट करता है? तो गैस्ट्रिक एसिड सीक्रेट करने वाले जो सेल्स हैं वो हैं आपके पैराइटल सेल या ऑक्सेंटिक सेल। देखिए तीन प्रकार के सेल है, म्यूकस नेक सेल म्यूकस बनाएंगे, पैराइटल सेल या ऑक्सेंटिक सेल ये बनाएंगे हाइड्रोक्लोरिक एसिड, पेप्टिक सेल या चीफ सेल ये बनाएंगे आपके जाइमोजन्स यानी कि पेप्सिनोजन, प्रोरेनिन, ठीक है, याद रहेगा आपको। और जो पैराइटल सेल्स थे वो, और थोड़ा सा गैस्ट्रिक लाइपेज भी बनाएंगे, और जो पैराइटल सेल्स थे वो बनाएंगे हाइड्रोक्लोरिक एसिड और कैसल फैक्टर जो कि विटामिन बी ट्वेल्व के एब्जॉर्प्शन में मदद करता है। तो in stomach gastric acid is secreted by, तो आंसर कहां चला जाएगा? फर्स्ट ऑप्शन में ही हमें हमारा सही आंसर मिल गया, टेंथ में आंसर चला गया हमारा फर्स्ट। कौन से हार्मोन अग्नाशय रस और बाइकार्बोनेट आयनों के उत्पादन को उद्दीपित करते हैं? Which hormones do stimulate the production of pancreatic juice and bicarbonate? तो पैनक्रियाटिक जूस और बाइकार्बोनेट की बात कर रहा है। तो देखिए साफ एनसीईआरटी के अंदर लिखा हुआ है ये, और ये आपका एंडोक्राइन वाला चैप्टर है जहां पे अदर हार्मोन्स को डिस्कस किया है, वहां पे भी इसकी बात की जाती है। तो अब मैं एक सिंपल बाय सिंपल चलता हूं, स्टेप बाय स्टेप। गैस्ट्रिन और इंसुलिन, ये तो गलत हो गया। गैस्ट्रिन का काम है ये गैस्ट्रिक ग्लैंड को स्टिमुलेट करता है ताकि स्टोमक के गैस्ट्रिक ग्लैंड्स किसका सिक्रेशन करे, गैस्ट्रिक जूस का। और इंसुलिन हार्मोन जो है वो आप जानते ही हैं, ये सेल्स में ग्लूकोज की परमिएबिलिटी को बढ़ाता है और हाइपोग्लाइसीमिया करवाता है। तो ये दोनों हार्मोन तो है नहीं। कॉलिसिस्टोकाइनिन एंड सीक्रेटिन, ये बिल्कुल सही बात है। कॉलिसिस्टोकाइनिन जिसको हम सीसीके कहते हैं, जिसका पूरा नाम है सीसीके पीजेड, इस ये दो चीजों पे काम करता है। एक काम करता है आपका किस पे, गॉल ब्लैडर पे। गॉल ब्लैडर पे काम करती है इसकी यूनिट सीसीके वाली। और गॉल ब्लैडर को, को क्या करवाता है ये, ये कॉन्ट्रैक्ट करवाता है, और कॉन्ट्रैक्ट करवा के किसका सिक्रेशन करवाता है, सिक्रेशन ऑफ बाइल, बाइल का सिक्रेशन करवाता है। और इसकी ये जो यूनिट है पीजेड वाली, ये यूनिट जो है पीजेड की, ये किस पे काम करती है, ये काम करती है किस पे, पेनक्रियास पे। और किसका फॉर्मेशन करवाती है, पेनक्रियाटिक जूस का। ठीक है, तो ये किसका करवा रहा है फॉर्मेशन, फाइनली पेनक्रियाटिक जूस के सिक्रेशन को करवा रहा है, उसके प्रोडक्शन को प्रमोट कर रहा है। दूसरा हार्मोन है सीक्रेटिन। ये जो सीक्रेटिन हार्मोन है ये भी काम करता है पेनक्रियास पे, पर ये किसका प्रमोट करता है सिक्रेशन, ये प्रमोट करता है किसका सिक्रेशन, बाइकार्बोनेट का, ठीक है। तो इसका काम क्या है? बाइकार्बोनेट का प्रोडक्शन करवाना। तो सिक्रेटिन और सीसीके ये दोनों पेनक्रिया पे काम करते हैं। सीसीके का काम होता है फाइनली पेनक्रियाटिक जूस को बनाना, उसको सीक्रेट करवाना, और जो उसका नॉन एंजाइमेटिक पार्ट है उसे सीक्रेट करवाने की जिम्मेदारी किसकी होती है? सिक्रेटिन की। तो ये हमें यही मिल गया सेकंड ऑप्शन में, तो आंसर हमारा हो गया सेकंड। फिर इंसुलिन और ग्लूकागोन आ गए, फिर एंजियोटेंसिन और एपिनेफ्रिन आ गए, तो इनका बैठेगा नहीं, तो सही आंसर हमें कहां मिल गया? Second option is the correct answer. आगे चलते हैं। Which cells of, uh, crypts of Lieberkuhn secrete antibacterial enzyme? तो एंटीबैक्टीरियल एंजाइम लाइसोजाइम जो है वो लिबरकुहन प्रगुहिका की कौन सी कोशिकाएं सीक्रेट करती हैं? तो ये बिल्कुल ध्यान रखिएगा आप, कौन सी करती हैं? पेनिथ सेल करती है। जाइमोजन सेल का काम होता है क्या बनाना? जाइमोजन सेल्स बनाती हैं आपके inactive form of protein digesting enzymes. Kupffer cell कौन हो गई? लीवर की मैक्रोफेज हो गई। और अर्जेंटाफिन सेल जो है ये आपकी, अ, बेसिकली एक एंटेरो एंडोक्राइन सेल्स है जो कि, अ, अदर चीजों का फॉर्मेशन करती है। तो इसमें सही आंसर यहां पर कौन सा मिल गया हमें? First option is the correct answer. अब ये क्वेश्चन तो इंफॉर्मेटिव थे, अब ये थोड़ा सा समझने का क्वेश्चन है, तो ऐसे क्वेश्चनों को आप लोग पढ़ के इमेजिन कीजिए। ए बेबी बॉय जिसकी उम्र दो साल है, क्लियर, दो साल का बच्चा, ठीक है, यानी कि टेम्परेरी टीथ, एक प्ले स्कूल में एडमिट हुआ और उसको डेंटल चेकअप किया किसी डेंटिस्ट ने। डेंटिस्ट ने ऑब्जर्व किया कि बच्चे के बीस दांत है, कौन से दांत एब्सेंट है, यानी वही वाली बात हो गई कि बच्चा है दो साल का, तो मतलब कौन से दांत है, टेम्परेरी है, टेम्परेरी है, बीस दांत बता रहा है, तो आप लोग जानते हैं कि बच्चों में बीस दांत होते हैं, यानी टू वन जीरो टू के हिसाब से लगाओगे तो बीस हो गए। और कौन से नहीं मिलेंगे, तो कौन से नहीं मिलेंगे बच्चे में, प्रीमोलर नहीं मिलेंगे, क्योंकि बच्चे में टेम्परेरी टीथ है और प्रीमोलर टेम्परेरी टीथ में नहीं आते, वो किसमें आते हैं, परमानेंट टीथ में आते हैं। तो सही आंसर कौन सा हो गया आपका, सेकंड ऑप्शन, यानी कि रिश्ता वही, सोच नहीं करके ऐसा क्वेश्चन पूछा है। ऐसा ही एक क्वेश्चन पहले भी पूछ चुकी है यहां पर आपके सामने, अ, एग्जाम लेने वाली एजेंसी, <coughs> पर उसको एकदम सीधा पूछा था कि टेम्परेरी डेंटेशन में क्या नहीं होता, कौन सा परमानेंट से डिफरेंट होता है। तो सही आंसर कौन सा हो गया थर्टीन में हमारा, second option is the correct answer. आगे चलिए, निम्न में से कौन सा विकल्प अग्नाशयी रसों के संयोजन को सर्वोचित रूप से दर्शाता है? Which of the following option is best represent the enzyme composition of pancreatic juice? यानी पैनक्रियाटिक जूस में पाए जाने वाले एंजाइम्स जो हैं उनका कंपोजिशन कौन सा ऑप्शन आपको सही तरह से शो कर रहा है, ठीक है। तो अब यहां पर आपको पैनक्रियाटिक जूस का कंपोजिशन याद होना ही चाहिए, उम्मीद है आपको याद होगा। आगे चलते हैं, देखो अमाइलेज, तो अमाइलेज मिलेगा, पेप्सिन गलत हो गया, यहीं पकड़ में आ गया, आगे बढ़ जाओ बस, क्योंकि ये ऑप्शन कभी नहीं हो सकता, क्योंकि पेप्सिन किसका है? गैस्ट्रिक जूस का है, एसिडिक पीएच में काम करता है। पेप्टाइडेज, अमाइलेज, पेप्सिन टो टो गलती हो गई, सेकंड आगे बढ़ जाओ, क्योंकि आपके पास टाइम लिमिटेड है, आपको पता है कि पेप्सिन है तो इतना इनमें दिमाग नहीं लगाना, ये पेप्सिन है मतलब ये ऑप्शन कभी भी नहीं हो सकता। लाइपेज, पेनक्रियाटिक लाइपेज होता है, स्टेप्सिन, अमाइलेज, अमाइलोप्सिन जिसको कहते हैं, पेनक्रियाटिक अमाइलेज, ट्रिप्सिनोजन, प्रोकार्बोक्सिटिक, सही आंसर मिल गया हमें, ठीक है। रेनिन जिंदगी में नहीं हो सकता कभी, गलत, चौथा ऑप्शन। तो ऐसे आप फटाफट जो एलिमिनेशन मेथड के अंदर आपको ऐसा अगर मिल गया कि ये दुनिया की किसी भी सूरत में ये अगर ऑप्शन में आ जाएगा तो इसका आंसर कभी नहीं बैठेगा, तो उसको कट करो और आगे बढ़ जाओ फटाफट। तो सही आंसर हमें कहां मिल गया? थर्ड ऑप्शन, जिसमें पैनक्रियाटिक जूस में जो जो चीजें पाई जाती हैं उन सभी के एंजाइमेटिक कंपोज के बारे में यहां पर लिखा हुआ है। आगे चलते हैं। Which of the following gastric cells indirectly help in erythropoiesis? तो इरिथ्रोपोइसिस यानी कि रक्ताणु उत्पत्ति में मदद करती है। इरिथ्रोपोइसिस में मदद करता है आपका विटामिन बी ट्वेल्व, और इसके एब्जॉर्प्शन में, इसके एब्जॉर्प्शन में मदद करेंगी कौन? कौन मदद करेगा? कैसल फैक्टर। और ये जो कैसल फैक्टर है ये कहां से रिलीज होगा? Release by parietal cells. Parietal cells या जिन्हें हम ऑक्सेंटिक सेल्स कहते हैं, ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड और कैसल फैक्टर का फॉर्मेशन करती है। कैसल फैक्टर मदद करता है विटामिन बी ट्वेल्व के एब्जॉर्प्शन में, और विटामिन बी ट्वेल्व मदद करता है इरिथ्रोपोइसिस में। इरिथ्रोपोइसिस में एक लास्ट स्टेप होता है जिसमें बेसिकली बड़े साइज की आरबीसी छोटी साइज की में कन्वर्ट होती है, उसमें विटामिन बी ट्वेल्व मदद करता है। तो अब अगर पैराइटल सेल को कुछ हो गया तो कैसल फैक्टर नहीं बनेगा, विटामिन बी ट्वेल्व नहीं आएगा, विटामिन बी ट्वेल्व नहीं आएगा तो कौन एब्जॉर्ब नहीं, नहीं हो पाएगा, मतलब किसके अंदर अफेक्ट होगा? इरिथ्रोपोइसिस में। तो सही आंसर हमें कहां मिल गया? पैराइटल सेल। अगर इसकी जगह ऑक्सेंटिक होता तो भी आंसर क्या जाता? Second option. अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Which of the following terms describe human dentition? निम्नलिखित में से कौन से परिभाषिक शब्द मानव दंत विन्यास को वर्णित करते हैं? तो देखिए मानव दंत विन्यास की बात हो रही है तो ये कभी भी नहीं हो सकती क्योंकि इसमें प्लूरोडोंट आ गया, होमोडोंट आ गया, ठीक है। पार्श्वदंती, समदंती। पार्श्वदंती का मतलब जो जॉ बोन है उसके साइड में अगर दांत लग रहा हो तो उसे प्लूरोडोंट या पार्श्वदंती कहते हैं। होमोडोंट मतलब सारे दांत जब एक जैसे हो तो उसे होमोडोंट कहते हैं। मोनोफायोडोंट का मतलब जो एक ही बार आते हो जीवन में तो उसे मोनोफायोडोंट कहते हैं। तो इंसानों में भी अगर आप देखोगे तो थर्ड मोलर और प्री मोलर एक ही बार आते हैं, पर ज्यादातर दांत दो बार आते हैं, इसलिए हम लोग कॉमनली डेंटेशन में क्या मानते हैं? डाईफायोडोंट मानते हैं। तो पहला ऑप्शन कभी भी नहीं हो सकता।
प्लूरोडोंट, फिर वापस प्लूरोडोंट आ गया, हमारे दांत साइड में नहीं निकल रहे, हमारे दांत तो जॉ बोन के यानी जबड़े की जो हड्डी है उसके गड्ढे में फिट है, मतलब हमारे दांत में देखे जाए तो थीकोडोंट है, तो ये गलत हो गया। फिर इसको देखो थीकोडोंट सही बात है, डाइफायोडोंट और हेटेरोडोंट, ये बात यहां सही आ गई। और फोर्थ भी इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि होमो आ गया। थीकोडोंट है यानी कि दांत गड्ढे में फिट है, गर्तदंती है, द्विबार दंती यानी अधिकतर दांत है वो जीवन में दो बार आते हैं, और हेटेरोडोंट अलग-अलग प्रकार के दांत हैं, इंसाइजर, कैनाइन, प्रीमोलर, मोलर, तो इसलिए सही ऑप्शन हमें कहां मिल जाता है, थर्ड ऑप्शन में मिल जाता है। तो सही आंसर हो गया 16 का third option is the correct answer. चलिए, identify the cells whose secretion protects the lining of GI tract from various enzyme. कोशिकाओं को पहचानिए जिनका स्राव जठर आंत पथ के अस्तर को कई प्रकार के एंजाइमों से सुरक्षित करता है। तो यहां पर अगर आप लोग देखोगे तो आपने पढ़ा भी होगा स्टोमक में भी कि म्यूकस का आवरण आ जाता है जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड को संपर्क में नहीं आने देता। ऐसे ही अगर आप इंटेस्टाइन में देखोगे तो म्यूकस जो है वो एक प्रकार से हेल्प करता है डिफरेंट एंजाइम्स और जो डिफरेंट बैक्टीरियल एंटी मतलब जो डिफरेंट एंजाइम्स हैं और जो एसिड भी है काइम का, उससे बचाने में, और वो कौन है, म्यूकस। और म्यूकस का सिक्रेशन करने वाली सेल कौन सी है, गॉबलेट सेल। तो गॉबलेट सेल हमें कहां मिल गई, फोर्थ ऑप्शन में मिल गई, इसलिए 17 में सही आंसर कौन सा हो गया, fourth option is the correct answer. Match the following structures with their respective location. आपको यहाँ पे मैचिंग करनी है रेस्पेक्टिव लोकेशंस के साथ में, तो चलिए करते हैं। देखिए क्रिप्ट्स ऑफ लीबरकुहन, लीबरकुहन प्रगुहिका, तो लीबरकुहन जो है वो दो विलाई के बीच का स्पेस है और विलाई आपको देखने को मिलेगी स्मॉल इंटेस्टाइन में। अब आपको यहां पर स्मॉल इंटेस्टाइन को क्या करना है, यहां पे सेलेक्ट करना है। अब आप सोचो कि ग्रहणी भी तो स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक है, और स्मॉल इंटेस्टाइन भी स्मॉल इंटेस्टाइन है, तो एक तो बोलते हैं ड्यूडेनम, मतलब आपके हिसाब से हो गया कि ड्यूडेनम ही मिलती है क्रिप्ट ऑफ लीबरकुहन, जेजुनम और इलियम में नहीं मिलती, मिलती है जेजुनम और इलियम में भी विलाई है। तो अगर आप ड्यूडेनम के साथ जाते हो तो आप ये कह रहे हो कि जेजुनम और इलियम में नहीं मिलती, और अगर आप स्मॉल इंटेस्टाइन के ऑप्शन के साथ जाते हो तो आप ये कह रहे हो कि पूरे स्मॉल इंटेस्टाइन में मिलती है। तो ज्यादा क्या कह रहे हो सही, यही वाली कि स्मॉल इंटेस्टाइन में मिलती है, तो आंसर क्या लगाओगे यहाँ पे, ए का थर्ड। ऐसे क्वेश्चनों में साइड में लिख लिया करो, ऐसे ऐसे मैचिंग मत किया करो। ग्लीसन कैप्सूल, ग्लीसन कैप्सूल क्या है, एक कनेक्टिव टिश्यू की कवर है, किस पे, हेपेटिक लोब्यूल्स को कवर करता है। तो हेपेटिक लोब्यूल किसमें है, लीवर में, तो ग्लीसन कैप्सूल कहां आ गया, fourth. Islets of Langerhans, islets of Langerhans जो है वो पेनक्रिया के अंदर जो एंडोक्राइन पार्ट है, जो वेरियस टाइप के हार्मोन्स बनाते हैं, उनकी बात कर रहा है, तो सी में कहां आ गया, फर्स्ट। ब्रूनर ग्लैंड सब म्यूकोसा ऑफ ड्यूडेनम में पाया जाता है, तो डी में क्या आ गया आपका, सेकंड। तो 3 4 1 2, 3 4 1 2, ठीक है, तो बस यही हमें मिल गया। First option is the correct answer, 3 4 1 2, ठीक है। चलिए, the enzyme enterokinase helps in the conversion of. देखिए एंटेरोकाइनेज के बारे में थोड़ा सा समझ लीजिए। एंटेरोकाइनेज, एंटेरो वर्ड जो है वो एंटेरिक वर्ड से बना है। एंटेरिक का मतलब होता है इंटेस्टाइन। तो ये जो सीक्रेट होता है ये जैसे, ये कब आता है, देखिए क्या होता है, जैसे ही एसिडिक काइम किसके कांटेक्ट में आता है, contact with mucosa of duodenum. जैसे ही acidic chyme mucosa of duodenum के कांटेक्ट में आता है तो ये सीक्रेट करती है क्या, एक नॉन एंजाइमेटिक या सॉरी नॉन डाइजेस्टिव एंजाइम। और वो नॉन डाइजेस्टिव एंजाइम कौन है, एंटेरोकाइनेज। और ये एंटेरोकाइनेज क्या करता है, पेनक्रियाटिक जूस में जो जाइमोजेंस आ रहे हैं उनके एक्टिवेशन की रिएक्शन को शुरू करता है। कैसे? ये एंटेरोकाइनेज क्या करता है, कन्वर्ट करता है किसको, ट्रिप्सिनोजन को। किसमें कन्वर्ट करता है, ट्रिप्सिन में। ये किसमें कन्वर्ट करेगा एंटेरोकाइनेज, ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में कन्वर्ट करता है। ठीक है, तो नाइनटीन्थ में सही आंसर फोर्थ में मिल रहा है आपको। देखो ट्रिप्सिनोजन को किसमें कन्वर्ट कर रहा है, ट्रिप्सिन। ठीक है, प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड्स में तो प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम्स करेंगे, पेप्सिनोजन को पेप्सिन में तो कौन करता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड करता है, और कैसिनोजन को कैसीन में, रेनिन से रिलेटेड हो गया, तो सही ऑप्शन कहां मिल गया हमें, fourth. Identify the correct statement. देखिए करेक्ट पूछा है आपसे with reference to human digestive system. Human digestive system के रेस्पेक्ट में आपको करेक्ट ऑप्शन चार्ट आइडेंटिफाई करना है। इलियम एक हाईली कॉइल्ड पार्ट है, बिल्कुल सही बात है, ये एनसीईआरटी की लाइन है। Vermiform appendix arises from duodenum, ये यहां पर गलत हो जाता है क्योंकि वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स तो कहां से निकलता है, सीकम से, गलत हो गया। Ileum opens into small intestine, गलत बात हो गई। इलियम तो किसमें खुलती है, लार्ज इंटेस्टाइन के सीकम में। Serosa is the innermost layer, गलत बात हो गई। सीरोसा सबसे अंदर वाली परत थोड़ी है, सबसे बाहर वाली परत है। तो सही कथन यानी कि सही स्टेटमेंट कहां मिल गया आपको, फर्स्ट ऑप्शन में। तो सही आंसर कौन सा हो गया, first.
सक्कस एंटेरिकस किसको रेफर किया जाता है? तो सक्कस एंटेरिकस रेफर किया जाता है इंटेस्टाइनल जूस को। किसको रेफर किया जाता है? आंत्र रस से संबंधित होता है सक्कस एंटेरिकस। काइम जो है वो एसिडिक वाला हो गया, gastric juice plus partially gastric juice plus जो स्टोमक के कंटेंट है उनकी बात हो रही है। और अग्नाशयी रस जो है उसको भी सक्कस एंटेरिकस नहीं कहते, किसको कहते हैं? इंटेस्टाइनल जूस को कहते हैं। यानी कि आंत्र की जो म्यूकोसा है उसकी लाइनिंग से जो जूस रिलीज हो रहा है उसकी हम लोग बात करते हैं, ठीक है, जिसमें ब्रश बॉर्डर सेल्स के द्वारा बनाए गए एंजाइम्स होते हैं, गॉबलेट सेल्स के द्वारा बनाया गया म्यूकस होता है, पेनेट सेल के द्वारा बनाया गया लाइसोजाइम होता है, ये सारी चीजें उसके अंदर आपको देखने को मिलती है। आगे चलते हैं, स्पिंक्टर ऑफ ओडी, ये क्वेश्चन फिर से रिपीट है, पहले भी आपने सॉल्व किया होगा, यही फायदा होता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। स्पिंक्टर ऑफ ओडी जो है, ऐसा ही क्वेश्चन हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, वही रिश्ता नया, रिश्ता पुराना सोच नए, वो वाली बात हो जाती है। तो स्पिंक्टर ऑफ ओडी प्रेजेंट होता है हेपेटोपैनक्रियाटिक डक्ट जब ओपन होती है किसमें, डुडेनम में, तो वहां पर प्रेजेंट होता है। तो junction of hepatopancreatic duct and duodenum, यकृत अग्नाशयी वाहिनी व ग्रहणी संधि, तो ये एकदम सही बात है, है ना। गैस्ट्रोइसोफेगल नहीं, गैस्ट्रोइसोफेगल पर तो कार्डिक स्पिंक्टर होता है, जठर ग्रसिका संधि पर तो कार्डिक अवरोधनी पाई जाती है। जेजुनम और ड्यूडेनम पर कोई नहीं होता, कोई भी नहीं है। इलियोसिकल पर वॉल्व पाया जाता है, स्पिंक्टर नहीं पाया जाता, तो ये भी गलत हो गया। सही आंसर हमें कहां मिल गया कि कहां मौजूद है, हेपेटोपैनक्रियाटिक डक्ट और ड्यूडेनम के जंक्शन पर। Which of the following functions is not performed by the secretions from salivary gland? निम्न में से कौन सा कार्य लार ग्रंथियों के स्रवणों द्वारा नहीं किया जाता? तो किसका नहीं किया जाता? डाइजेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट बिल्कुल होता है। अगर जो स्टार्च है वो एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है, चाहे कुछ परसेंट ही हो, पर कहीं ना कहीं जो सलाइवरी एमाइलेज है वो किसका डाइजेशन करता है, स्टार्च का। तो पहला ऑप्शन तो सही हो गया। Lubrication of oral cavity, oral cavity को एकदम लुब्रिकेट करने का काम कौन करती है, जो सलाइवा है वो करता है। डाइजेशन ऑफ डाइसेकेराइड, नहीं नहीं, डाइसेकेराइड का नहीं करता, डाइसेकेराइडों का पाचन डाइसेकेराइडेजेस की वजह से होता है। और ये जो डाइसेकेराइडेजेस एंजाइम का ग्रुप है, जैसे माल्टेज, लैक्टेज, सुक्रेज, ये सभी सक्कस एंटेरिकस के अंदर पाए जाते हैं और ये इंटेस्टाइन में जाकर के होता है, तो ये यहां नहीं होता, इसलिए थर्ड गलत हो जाता है। Control bacterial population in mouth, मुख में जीवाणुओं की संख्या का नियंत्रण, ये बात भी एकदम सही है, क्योंकि जो लाइसोजाइम है एंटीबैक्टीरियल एंजाइम, ये माउथ के अंदर जो बैक्टीरिया है उनकी पॉपुलेशन को चेक करता है, एंटीबैक्टीरियल एक्शन को परफॉर्म करता है, तो ये बात भी एकदम सही हो जाएगी। और आपसे यही पूछा है कि not perform, तो क्या परफॉर्म नहीं किया जाता, डाइसेकेराइड का डाइजेशन। तो ट्वेंटी थर्ड में आंसर कौन सा हो गया, third option.
फिर आ, दो स्टेटमेंट्स हैं आपके सामने, वसा अम्ल व ग्लिसरॉल रक्त में अवशोषित नहीं हो सकते। Fatty acid and glycerol can not absorb into the blood. बिल्कुल सही बात है, क्योंकि ये फाइनली काइलोमाइक्रोन की फॉर्म में किसमें एब्जॉर्ब होते हैं, लैक्टियल में, बड़े साइज की लिम्फेटिक वेसल में। Specialized lymphatic capillaries called lacteal carry chylomicrons into lymphatic vesicles and ultimately into the blood. विशिष्ट लसिका केशिकाएं जिन्हें लैक्टियल कहते हैं, काइलोमाइक्रोन को लसिका वाहिनियों से लेकर अंततः रक्त में ले जाती हैं। तो मैंने आपको बताया कि जो फैटी एसिड है और लार्ज साइज के फैटी एसिड्स हैं, ग्लिसरॉल है, ये सीधे सेल में नहीं जा पाते, तो पहले बाइल सॉल्ट से मिलकर ये बनाते हैं मिक्स्ड मिसेल, मिसेल फिर अंदर जाते हैं, बाइल सॉल्ट बाहर रह जाते हैं, फिर अंदर रिएक्शन करके दोबारा ट्राइग्लिसराइड बनाते हैं जिनके चारों तरफ प्रोटीन की वेसिकल आ जाती है, जिसे काइलोमाइक्रोन कहते हैं। और जब उसे फाइनली रिलीज किया जाता है पीछे लेमिना प्रोप्रिया में, तो वहां पर वो ब्लड कैपिलरीज में नहीं जाने के बजाय किस में जाती है, लैक्टियल में जाती है। लैक्टियल मतलब लिम्फेटिक वेसल जो फाइनली आपकी सबक्लेवियन वेन में जाकर के ओपन हो जाएगी, और वो कौन है, ब्लड है, तो फाइनली वो किसमें हो जाएगी, ब्लड में। तो यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट जो है ये भी आपका कैसा हो गया, सही हो गया। यानी कि यहाँ पर अगर हम लोग देखें ट्वेंटी फोर्थ नंबर के क्वेश्चन में, तो आपके दोनों स्टेटमेंट क्या है, सही है, और ऐसा आपको कहां दे रखा है, फोर्थ ऑप्शन में दे रखा है, इसलिए सही आंसर कौन सा हो गया, fourth option is the correct answer. आहार नाल एवं यकृत के बीच एक अनूठी संवहनी संयोजना उपस्थित होती है जो डैश कहलाता है। Unique vascular connection between the digestive tract and liver is called. देखिए क्या है, एक वैस्कुलर कनेक्शन की बात कर रहा है, तो बहुत इजी सा क्वेश्चन है। आमतौर पे क्या होता है, किसी भी ऑर्गन को ब्लड देने का काम होता है आर्टरी का, ले जाने का काम होता है वेन का। पर अगर किसी एक ऑर्गन से ब्लड कलेक्ट करने वाली स्ट्रक्चर वहां से ब्लड कलेक्ट करके किसी दूसरे ऑर्गन को पास ऑन कर दे, तो ऐसी स्ट्रक्चर कहलाती है पोर्टल वेन। और इन दो ऑर्गन्स के बीच का जो कनेक्शन है वो हो गया आपका पोर्टल सिस्टम। ऐसा ही आपको देखने को मिलता है लीवर और इंटेस्टाइन के बीच में। इंटेस्टाइन से निकलने वाली वेन हार्ट में जाने की बजाय, वेना केवा में मिलने की बजाय लीवर में चली जाती है। वो जानी जाती है पोर्टल वेन के नाम से, हेपेटिक पोर्टल वेन के नाम से, क्योंकि जितना भी एब्जॉर्ब सब्सटेंसेस हैं उन सभी की प्रोसेसिंग लीवर में होगी, तो उन्हें फालतू बॉडी में घुमाने से अच्छा है कि सीधा किसको दे दिया जाए, लीवर को। तो इसलिए लीवर और इंटेस्टाइन जो जीआई ट्रैक्ट का पार्ट है उनके बीच में जो वैस्कुलर कनेक्शन है वो कहलाता है हेपेटिक पोर्टल सिस्टम, यानी कि यकृत निवाहिका तंत्र। और यही मानवों में एक और निवाहिका तंत्र या पोर्टल सिस्टम प्रेजेंट होता है आपके एंटीरियर पिट्यूटरी और हाइपोथैलेमस के बीच में, जहां से हाइपोफिशियल पोर्टल वेन हाइपोथैलेमस से ब्लड को लेके कहां आ जाती है, एंटीरियर पिट्यूटरी को। और अगर हम मैं बात करूं यहां पर आपके वर्टिब्रेट्स में, तो एक और होता है रीनल पोर्टल सिस्टम जो कि फ्रॉग में प्रेजेंट होता है, ह्यूमन में नहीं पाया जाता। तो यहां पर यह पूछ रहा है किसके बीच का कनेक्शन, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट और लीवर के बीच का, तो वो किस नाम से जाना जाता है, हेपेटिक पोर्टल सिस्टम।
ठीक है, तो आंसर कौन सा चला गया? Fourth option. Role of enamel, enamel का क्या कार्य है? इनेमल है क्या? जो आपके दांतों का व्हाइट पार्ट है, ये जिस सब्सटेंस से बना है, जो कि हार्डेस्ट सब्सटेंस है, जिसे अमीलोब्लास्ट सेल सीक्रेट करती हैं, वो कौन है? इनेमल है। तो फॉर्म बोलस नहीं, बोलस बनाने में तो सलाइवा मदद करता है। Give basic shape to the teeth, ठीक है, दांतों को कैसी शेप देना? एक बेसिक शेप देना, क्योंकि इसका जो क्राउन वाला पार्ट है वो मैक्सिममली किससे बना है? बेसिकली इनेमल से बना है। पर हम ये नहीं कह सकते कि इनेमल की वजह से शेप मिली है। Connect crown of tooth with its root, तो क्राउन और टूथ के बीच में, रूट के बीच का जो कनेक्शन है वो तो नेक वाला पार्ट हो जाता है इसका, ठीक है, तो ये भी नहीं होगा। Masticate the food, masticate the food को हम आंसर पे जा सकते हैं, क्यों? क्योंकि खाने को चबाने में दांतों का कौन सा पार्ट यूज हो रहा है? क्राउन। क्राउन वाला पार्ट किससे बना है? इनेमल से। तो खाने को इसकी मदद से आसानी से क्या किया जा सकता है? चबाया जा सकता है। इसलिए ट्वेंटी सिक्स्थ में सही आंसर आपका कहां आ जाता है? Fourth option is the correct answer. Choose the incorrect enzymatic reaction. Incorrect enzymatic reaction को छांटना है। लैक्टोज को लैक्टेज ने तोड़ा, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज की प्रेजेंस में, सही बात है। डाइपेप्टाइड्स को डाइपेप्टाइडेजेस ने तोड़ा अमीनो एसिड्स की प्रेजेंस में, बिल्कुल सही बात है। माल्टोज को माल्टेज ने तोड़ा, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज की प्रेजेंस में, गलत बात हो गई, क्योंकि माल्टोज किसमें टूटती है? ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज में टूटती है, और ये किसमें तोड़ रहा है? ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज में तोड़ रहा है, गलत हो गया। सुक्रोज को सुक्रोज ने तोड़ा, ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज में, सही बात है। तो आंसर यहाँ पे जो गलत एंजाइमेटिक रिएक्शन है वो आपको थर्ड ऑप्शन में दे रखी है, इसलिए आंसर कौन सा चला गया? Third option is the correct answer. तो ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस थे जिन्हें हमने देखा। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हम लोग देखने वाले हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम के क्वेश्चंस। रेस्पिरेटरी क्वेश्चन सिस्टम के क्वेश्चनों की बात करें तो पहला क्वेश्चन NEET 2013 में आया हुआ। Figure shows the plan of the bird circu-, blood circulation in human with label A to D, identify the label and its given, give its function. ये आपको यहाँ पर एक डायग्राम दे रखा है, ए बी सी डी यहाँ पर दे रखे हैं, आपको सही आइडेंटिफाई करना है। अब यहाँ पर लोग क्या करते हैं, पहले यहाँ कर लिखेंगे खुद, ए का मतलब, बी का मतलब, सी का मतलब। दो तरीके होते हैं, चार ऑप्शन में से आंसर जाएगा। तो इसमें आप ऑप्शन, ऐसे वाले क्वेश्चन में आप एलिमिनेशन मेथड के लिए गलत को हटाइए। देखो पहला ऑप्शन, क्योंकि ये लिखोगे, लिख दिया तुमने, ऑप्शन पढ़ना पड़ेगा तुम्हें, तुम्हारे दिमाग में तो है ही ना कि डी क्या है, ए क्या है, सी क्या है, इतने तो तुम्हारे कॉन्सेप्ट क्लियर है। अगर तुम इनको लिखोगे फिर ऑप्शन पढ़ोगे, डबल हो गया ना टाइम, सीधा ऑप्शन पढ़ो और क्लिक करो। जैसे कि सी पर क्या बोल रहा है, वेना केवा, ये आप देख सकते हो ये बॉडी के टिश्यूज हैं, यहां से ब्लड लाने वाली कौन आती है, वेना केवा, तो ये वेना केवा है, सही बात है। Takes blood from body parts to right auricle, right auricle में ब्लड को ले जाती है, सही बात है। PCO2 45 mmHg, तो पहले में ही सही मिल गया आंसर तुम्हें, बिल्कुल सही मैचिंग है, सी वाली बात है, पर सारे पढ़ने ही पड़ते हैं तो देख लो। डी को बोल दिया डॉर्सल एओर्टा, गलत हो गया, आगे पढ़ो ही मत फालतू क्वेश्चन, क्योंकि इतना टाइम थोड़ी तुम्हारे पास में। ये डी डॉर्सल एओर्टा है ही नहीं, क्योंकि यहां पर लंग्स को कौन लेके जाएगी, पल्मोनरी आर्टरी, तो गलत हो गया। ए को बोल दिया पल्मोनरी वेन, सही बात है भाई, पढ़ना पड़ेगा आगे। टेक्स गलत हो गया, इंप्योर ब्लड लेकर नहीं जाती पल्मोनरी वेन, तो कैसा ला रही है, प्योर। आगे चलो, बी पल्मोनरी आर्टरी, बी को बोल दिया पल, अरे गलत हो गया, पल्मोनरी आर्टरी थोड़ी है, ये तो डॉर्सल एओर्टा है या सिस्टमिक एओर्टा है। सही आंसर कहां मिल गया, फर्स्ट ऑप्शन भी आंसर मिल गया तुम्हें। नहीं समझ रहे मेरा कहने का मतलब? कहने का मतलब ऐसे क्वेश्चन में ऑप्शन से मैचिंग पे जाओ, पहले मैचिंग को भर के, ऐसे तो चल को बहुत बड़ा डायग्राम आ गया, सारे नाम लिखोगे क्या तुम, तुम्हें मतलब किससे है, तुम्हारे सही ऑप्शन से मतलब है, तो टाइम बचाना सीखो पेपर के अंदर। सही आंसर काम हो गया फर्स्ट ऑप्शन। अब फिर से एक और मैचिंग का क्वेश्चन आ गया, डायग्रामेटिक व्यू दे रखा है, पहचानना है, वही तरीका अपनाएंगे। मैं वो क्वेश्चन पढ़ूं, ऊपर साफ तौर पे लिखा हुआ है ये उसके प्रमुख कार्य अथवा विशिष्टता के विकल्प को चुनिए, ठीक है। फिगर शो डायग्रामेटिक व्यू दे रखा है ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम का, एबीसीडी लगा रखे है। सी, चलो सी पढ़ते हैं पहले। सी कूपिकाएं, तो सी का एरो यहां अंदर है, बिल्कुल कूपिकाएं हैं। गैसों के विनिमय के लिए पतली भित्ति वाली संवहनीय संरचना है। C alveoli thin walled vascular bag like structures for exchange of gases. इसमें भी आंसर मिल रहा है हमें पहले भी, ठीक है। और हमें पहचानना क्या है, करेक्ट आइडेंटिफिकेशन पहचानना है, तो करेक्ट आइडेंटिफिकेशन तो मिल रहा है। फिर भी आगे देख लेते हैं। D dorsal end of lungs diaphragm, ये डोर्सल एंड हो गया लंग्स का, ऐसे कह रहा है ये, या लोअर एंड हो गया डी पे, सॉरी लोअर एंड हो गया लंग्स का, diaphragm pull it's down during inspiration. D फेफड़ों का नीचा lower end of lungs, diaphragm pull it down during inspiration. तो यहां पर साफ पता चल रहा है कि डी तो खुद ही डायफ्राम है, D lower end of lung थोड़ी है, तो गलत हो गया। ए को बोल दिया ट्रैकिया, एक लॉन्ग है, complete supported by the complete cartilaginous rings, गलत हो गया, इनकम्प्लीट से सपोर्टेड होता है। B pleural membrane surround ribs on both side to provide cushion against rubbing. B पर देखिए प्लूरल मेम्ब्रेन की बात कर रहा है, सराउंड रिब्स, रिब्स को सराउंड नहीं करती, लंग्स को सराउंड करती है। ऐसे छोटे छोटे जगह पर आपको गलतियां पकड़नी होगी। तो सही ऑप्शन फर्स्ट में ही हमारी मैचिंग हो गई, आंसर क्या गया फर्स्ट। चलिए तीस नंबर के क्वेश्चन में पूछ रहा है कि approximately 70% of carbon dioxide absorbed by the blood will be transported to the lungs.
रक्त द्वारा अवशोषित कार्बन डाइऑक्साइड का लगभग 70% का फेफड़े तक परिवहन कैसे होता है? तो 70% तक मतलब मैक्सिमम परिवहन की बात कर रहा है, और आप सभी जानते हैं कि मैक्सिमम ट्रांसपोर्ट किसकी फॉर्म में होता है, बाइकार्बोनेट आयंस की फॉर्म में होता है। तो सही आंसर हमें कहां मिल गया, फर्स्ट ऑप्शन में ही हमें सही आंसर मिल जाता है। आगे चलते हैं। When you hold your breath, which of the following gas changes in blood would first lead to urge breath? जब आप अपनी श्वास को रोकते हैं तब रुधिर में से निम्नलिखित में से कौन सा गैस परिवर्तन आपको फिर से श्वास लेने के लिए प्रेरित करता है? तो देखिए जो रिसेप्टर्स जो हैं हमारे अंदर, कैरोटिड आर्ट, बेसिकली जो आपकी कैरोटिड आर्टरी है, एओर्टिक आर्क हो गई, मेडुला ऑब्लोंगेटा के बारे में पास में जो कीमो सेंसिटिव एरिया है, ये सभी CO2 में होने वाले बदलाव को रोक, डिटेक्ट करते हैं। तो जब आप अपनी सांस रोकते हैं तो आप एक तरह से एक्सपिरेशन भी बंद कर चुके हैं, तो जो भी CO2 आपके ब्लड में आ रही है उसका लेवल इंक्रीज होने लगता है। तो CO2 का लेवल इंक्रीज होने की वजह से आपकी सांस लेने की अर्ज होती है या इच्छा होती है, इसमें ऑक्सीजन का कोई भी योगदान नहीं होता। तो सही आंसर हमें मिल जाएगा। इसने क्या कह रहा है, rising CO2 and falling O2 concentration. नहीं, ऑक्सीजन का तो रोल ही नहीं, लेना देना ही नहीं है, तो ऑक्सीजन वाले ऑप्शन तो हटा दो, ये ऑक्सीजन वाला कोई लेना देना नहीं है। इन दोनों में से आंसर होगा राइजिंग CO2। बिल्कुल, अगर CO2 की सांद्रता बढ़ेगी तभी आपकी सांस लेने की इच्छा करेगी, इसमें ऑक्सीजन का यहां पर कोई भी योगदान नहीं है, इसलिए आंसर हमारा यहां पर कौन सा आ जाएगा, थर्टी फर्स्ट में हमारा आंसर आ गया, third option is the correct answer. चलिए, name the pulmonary disease in which alveolar surface area involved in gases exchange is drastically reduced due to damage in the alveolar wall. उस फुफ्फुसीय रोग का नाम बताइए जिसमें कूपिकीय भित्तियों के क्षत जाने के कारण गैस विनिमय में शामिल होने वाले कूपिकीय सतही क्षेत्र बहुत अधिक कम हो जाता है। ये है सिगरेट डिजीज, स्मोकर्स डिजीज। कौन सी? जो व्यक्ति रेगुलर स्मोकर्स होते हैं, चेन स्मोकर्स होते हैं, उनमें जो एल्वियोलर वॉल है वो बार-बार इरिटेट होती है और डैमेज होने लगती है, और एल्वियोलर वॉल के डैमेज होने से वहां पर जो, अ, एपिथेलियम टिश्यू है वो फाइबर्स से रिप्लेस होने लगता है, और जो, अ, एरिया गैसेस एक्सचेंज में इन्वॉल्व हो रहा था अब वो इन्वॉल्व नहीं होता, तो धीरे-धीरे जो डिफ्यूजन एरिया है वो कम होने लग जाता है। और इसमें डैमेज आपको पकड़ना किसको है, ब्रोंका या ब्रोंकियोल से रिलेटेड डैमेज की बात करेगा तो फिर आपके ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर से रिलेटेड बात हो जाएगी, पर यहां पे एल्वियोलर वॉल के डैमेज होने की बात कर रहा है, तो इसी वजह से यहां पर आंसर क्या गया, फोर्थ नंबर का ऑप्शन चला गया, जिसको हम वात स्फीति हिंदी में कहते हैं, एम्फाइसीमा इंग्लिश में कहते हैं। निमोनिया तो एक तरह से फेफड़ों में पानी भर जाना, इसके तो बहुत सारे कॉजेज हो सकते हैं, बैक्टीरियल, वायरल या कोविड में भी निमोनिया खूब सारा हुआ था। अस्थमा तो एक एलर्जिक रिएक्शन वाली डिजीज हो गई। प्लूरिसी तो प्लूरल फ्लूइड की कंसंट्रेशन का में होने वाली वेरिएशन के कारण है, इंक्रीज हो जाए तो प्लूरिसी होगी। सही आंसर हमें 32 में कहां मिल गया? Fourth option is the correct answer. आगे चलते हैं। धूम्रपान करने के कारण प्रधानतः उत्पन्न होने वाले दीर्घकालिक श्वसन विकार का नाम बताइए। Name the chronic respiratory disorder cause mainly by cigarette smoking. वापस वही क्वेश्चन आ गया, सेम रिश्ता वही, सोच नहीं करके। ये देखिए फेज, ये री I PMT 2015 में आया और ये फेज वन में 2016 में। अगले साल का ही क्वेश्चन रिपीट हो गया। तो स्मोकर्स डिजीज हम किसको कहते हैं? एम्फाइसीमा को कहते हैं। किसको कहते हैं? वात स्फीति को कहते हैं, या इंग्लिश में एम्फाइसीमा। तो आंसर क्या गया? Fourth option. Chronic disease है, एकदम से सिम्टम्स अपीयर नहीं होते, लंबे समय तक का इसका रहता है, ठीक है, फेज। अस्थमा में भी एट्रीब्यूटेड टू, अस्थमा का कारण क्या है? अस्थमा मैंने बताया एक प्रकार की एलर्जिक रिएक्शन हो जाती है जो किसी भी चीज से इंसान को एलर्जिक हो सकती है। तो देखिए allergic reaction of the mast cells in the lungs, ठीक है। आगे चलते हैं। इन्फ्लामेशन ऑफ द ट्रैकिया, ये तो कभी भी नहीं हो सकता। ट्रैकिया का इन्फ्लामेशन का, श्वास नली के शोथ का अस्थमा से कोई लेना देना नहीं है। लंग्स में अगर फ्लूइड भर गया तो ये तो निमोनिया हो जाएगा, इसलिए थर्ड भी गलत हो गया। Bacterial infection of the lungs, तो अगर इन्फेक्शन होगा बैक्टीरिया के द्वारा, जैसे कि माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोई करता है ट्यूबरक्लोसिस में, तो ये भी फिर एक अलग डिसऑर्डर की तरफ ले जाएगा। अस्थमा में तो ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स जो है उनका स्पाज्म हो जाता है, उनमें ज्यादा म्यूकस सीक्रेट हो जाता है, वो ब्लॉक हो जाता है पाथवे। तो ये किसकी वजह से होता है? एक प्रकार की एलर्जी जब हो जाती है, जो मास्ट सेल्स है लंग्स में, उनका एक प्रकार से जब वो ज्यादा मात्रा में क्या बनाने लगती हैं, हिस्टामिन का सिक्रेशन करने लगती है, तब ये रिएक्शन स्टार्ट होती है। तो सही आंसर हमें कहां मिल गया? First option is the correct answer. तो 34 में हमारा सही आंसर कौन सा हो जाएगा student? First option is the correct answer. आगे चलते हैं। The partial pressure of oxygen in the alveoli of the lungs, ठीक है, ये बोल रहा है कि फेफड़ों की कुपिकाओं में ऑक्सीजन का आंशिक दाब होता है। फेफड़ों की कुपिकाओं में आंशिक दाब होता है 104 mm Hg, ये है आपका PO2 alveoli में। अब क्या बोल रहा है? रुधिर में ऑक्सीजन के आंशिक दाब से अधिक, more than that in the blood, बिल्कुल सही बात है, 104 है। ब्लड में अगर आप कहोगे तो कितना है? 95 mm Hg oxygenated blood में, तो पहला ऑप्शन ही हमें सही मिल गया। Less than that in the blood गलत हो गया, लेस नहीं ज्यादा होता है। Less than that of carbon dioxide नहीं, CO2 से ज्यादा होता है। इक्वल टू नहीं, ज्यादा होता है। तो सही आंसर कहां मिल गया? फर्स्ट में, कि ब्लड से क्या है, ज्यादा है। चलो आगे। लंग्स कोलैप्स नहीं होते बिटवीन ब्रीथ में, और कुछ हवा हमेशा रह जाती है लंग्स के अंदर जो कभी भी बाहर नहीं निकाली जा सकती। इसका देखिए रीजन क्या है। इसका रीजन ये है कि जो लंग्स के चारों तरफ प्लूरल मेम्ब्रेन्स हैं उनके अंदर का प्रेशर कैसा है, नेगेटिव है। किसके रेस्पेक्ट में, एटमॉस्फेयर के रेस्पेक्ट में। तो अब हवा, ये पूरा हमारा चैम्बर थोरेसिक कैसा है, एयर टाइट, तो एयर जो है सीधे तो घुस नहीं सकती, तो लंग्स में से घुस के हमेशा वो लंग्स को क्या करती है, फैला के रखती है। तो इस कॉन्सेप्ट को हमेशा समझ लीजिए कि लंग्स जो है वो ब्रीथ के बीच में कोलैप्स क्यों नहीं होते। भाई अगर आप है ना इंस्पिरेशन नहीं कर रहे, एक्सपिरेशन करोगे तो वो तो सिकुड़ जाने चाहिए, नहीं, फूले हुए रहते हैं, क्योंकि एयर हमेशा एंट्री लेने की कोशिश करती है। अगर प्रेशर एटमॉस्फेयर के और लंग्स के अंदर का बराबर हो गया तो भी वो उनके वॉल पर फोर्स लगाती है। क्यों? क्योंकि उनके चारों तरफ जो प्लूरल मेम्ब्रेन के अंदर का प्रेशर है प्लूरल कैविटी में, वो नेगेटिव है, और जो हमारा एटमॉस्फेयर है वो कभी भी नहीं चाहता कि उसके अंदर नेगेटिव प्रेशर एग्जर्ट करे, इसलिए वो हमेशा वहां पर एंट्री लेने की कोशिश करती है हवा। इसी वजह से हमारे लंग्स फूले हुए रहते हैं, कोलैप्स नहीं होते। तो ध्यान रखना, ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, नोट कर लेना इसको कहीं पे कि ऋणात्मक अंतःफुफ्फुसी दाब होता है, नेगेटिव इंट्राप्लूरल प्रेशर, ठीक है, negative intra pleural pressure pulling at the lung wall. Pleural pressure की बात कर रहा है यहाँ पे, पल्मोनरी प्रेशर की बात नहीं हो रहा यहाँ पर, ये थोड़ा सा देख ध्यान रख लेना आप लोग इसको हिंदी में। तो इंट्राप्लूरल प्रेशर नेगेटिव है जो लंग्स को पुल करता रहता है, पॉजिटिव नहीं, गलत हो गया। Pressure in the lungs in higher than that the atmospheric pressure, ये भी गलत हो गया, अगर ऐसा होगा तो एक्सपिरेशन हो जाएगा, और नेगेटिव प्रेशर होगा तो इंस्पिरेशन हो जाएगा। पर ये क्वेश्चन आपसे कुछ और पूछना चाह रहा है, तो इसका सही आंसर क्या है, प्लूरल कैविटी वाला कॉन्सेप्ट है। तो सही आंसर 36 में हमें मिल गया फर्स्ट ऑप्शन में, ठीक है। ये थोड़ा सा हिंदी में करेक्शन है, देख लीजिएगा। Lungs are made up of air filled sacs uh, that uh, the alveoli, they do not collapse even after forced expiration. फेफड़े हवा से भरे हुए कोश वायु कूपिकाओं के बने होते हैं, बलपूर्वक निश्वसन के बाद भी यह पूर्णतः नहीं सिकुड़ते। इसका भी कहीं ना कहीं आंसर क्या है कि जब लंग्स, मैंने बताया नेगेटिव इंट्राप्लूरल प्रेशर के कारण हवा जो है वो लंग्स के अंदर हमेशा कहीं ना कहीं प्रेजेंट रहती है, उन्हें पुल करती रहती है, उन्हें उन्हें पीछे की तरफ मतलब धकेलती रहती है, ठीक है। तो वो जो एयर है उस वो अमाउंट हमेशा फिक्स होता है लंग्स के अंदर कि इतनी एयर हमेशा रहेगी लंग्स के अंदर। अगर आप फोर्सफुल एक्सपायरेशन करोगे तब भी कुछ ना कुछ एयर की ऐसी मात्रा है जो हमेशा लंग्स में रहती है, उस हवा को हम कहते हैं रेजिडुअल वॉल्यूम या अवशिष्ट आयतन, ठीक है। कितनी, 1100 से 1200, 1100 टू 1200 ml जो है ये हमेशा मौजूद है। इसी वजह से अगर आप फोर्स एक्सपिरेशन करोगे तो भी एल्वियोलाई पिचकेंगी नहीं। तो सही आंसर हमें 37 में कहां मिल गया, fourth option is the correct answer.
निम्नलिखित में से व्यावसायिक श्वसन विकार का उदाहरण क्या है? Which of the following is an occupational respiratory disorder? Occupational respiratory, occupational आपने पढ़ा होगा, छोटी क्लासेस में डायरी में आता था फादर्स ऑक्यूपेशन। ऑक्यूपेशन का मतलब काम क्या करते हैं, तो काम करने की वजह से अगर किसी व्यक्ति को कोई रेस्पिरेटरी रिलेटेड, रेस्पिरेशन से रिलेटेड बीमारी होती है तो वो बीमारी कहलाती है ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर। तो उसका आपको आ, मतलब पता लगाना है। बॉट्यूलिज्म, ठीक है, बॉट्यूलिज्म तो एक प्रकार की बैक्टीरियल डिजीज है, क्लोस्ट्रीडियम बॉटुलिन से होती है, तो ये आंसर नहीं जाएगा। पैकेज फूड के अंदर जब इंफेक्शन हो जाता है, जब ये ज्यादातर होती है। वात स्फीति, किसी का भी ऐसा काम नहीं है कि सिगरेट पीता रहे वो जानबूझ करके, तो ऐसा किसी का ऑक्यूपेशन नहीं है। तो एम्फाइसीमा जो है वो एक सिगरेट स्मोकर्स डिजीज हो गई, इसमें ऑक्यूपेशन का या काम का कोई लेना देना नहीं है। सिलिकोसिस, ये ध्यान से देखिए, सिलिका, सिलिका किसमें मौजूद होती है? धूल में। तो जो मजदूर खदान के अंदर काम करने वाले जो वर्कर्स हैं, वहां पर बहुत ज्यादा डस्ट उड़ती है, और जब इतनी ज्यादा डस्ट के कांटेक्ट में जब इंसान लंबे समय तक रहता है तो उसके जो लंग्स हैं, उसकी जो ब्रोंकाई है, ब्रोंकियोल है, इनका फाइब्रोसिस होने लग जाता है, और ये बीमारी फिर किस नाम से जानी जाती है? ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर, जिसमें आपका न्यूमोकॉन्सियसिस, एब्स्टियोसिस और सिलिकोसिस, ये इसके तीन प्रोमिनेंट एग्जांपल है, जिनमें से एक यहाँ पर दे रखा है। तो सही आंसर कौन सा हो गया हमारा? Third option is the correct answer. Which of the following options correctly represent the lung conditions in asthma and emphysema respectively? निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प क्रमशः दवा और वातस्फीति में फेफड़ों की दशा को उचित तौर पर दर्शाता है? अब ध्यान से देखना आप लोग, पहले अस्थमा की बात हो रही है, फिर किसकी बात हो रही है? एम्फाइसीमा की। इंक्रीज रेस्पिरेटरी सरफेस, नहीं नहीं नहीं, अगर किसी को अस्थमा होगा तो उसकी रेस्पिरेटरी सरफेस कैसे बढ़ेगी? गलत हो गया। Decrease respiratory surface, inflammation of bronchiole, अब ये उल्टा हो गया। अस्थमा के रेस्पेक्ट में हम कहते हैं इंफ्लामेशन ऑफ ब्रोंकियोल्स, और एम्फाइसीमा के रेस्पेक्ट में हम कह सकते हैं कि रेस्पिरेटरी सरफेस डिक्रीज हो गई, तो ये भी एकदम रेस्पेक्टिवली नहीं बैठा। इंक्रीज नंबर ऑफ ब्रोंकियोल, नहीं नहीं, नंबर ऑफ ब्रोंकियोल इंक्रीज होने का तो कोई मतलब ही नहीं है। अब ये सही बैठ गया फोर्थ ऑप्शन में। श्वसनिका में शोथ, अस्थमा के अंदर ऐसा होता है, इंफ्लामेशन हो जाता है, और एम्फाइसीमा में रेस्पिरेटरी सरफेस क्या हो जाती है? डिक्रीज हो जाती है, क्योंकि एल्वियोलर वॉल डैमेज हो जाती है। ये यहां सही बैठ गया, इसलिए आंसर कौन सा गया 39 में? Fourth option. अगर अब इसको जल्दबाजी में अगर हम लोग अटेम्प्ट करते तो सेकंड भी लगा सकते थे, पर इसने रेस्पेक्टिवली पूछा है, यानी पहले अस्थमा के लिए बताओ फिर एम्फाइसीमा के लिए बताओ, इसलिए आंसर कौन सा हो गया आपका? Fourth option is the correct answer.
मैच करना है आपको कॉलम वन और कॉलम टू के अंदर और करेक्ट ऑप्शन को छांटना है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, ये आपको सारा डाटा याद होना ही चाहिए, इसमें कोई शक की बात नहीं है। टाइडल वॉल्यूम की मैं बात करूं तो टाइडल वॉल्यूम लगभग 500 ml होती है, तो 500 से 550 के रेस्पेक्ट मान सकते हैं, तो third option. Inspiratory reserve volume, तो इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम हो गई 2500 से 3000 ml, तो बी में हम लोग फर्स्ट मान सकते हैं। एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, तो ये आपकी एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम हो गई 1000 से 1100 ml। इन दोनों में बहुत कंफ्यूजन होता है, ध्यान रखना आप लोग, है ना। तो सी में आपकी हो गया फोर्थ, और रेजिडुअल वॉल्यूम 1100 से 1200, यानी कि आपका कौन सा आ गया सेकंड। 3142, तो देखो ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, 3 ये भी गलत हो गया, 3 सॉरी सॉरी ये ये सही हो गया, 3 3 1 4 2, ये कहां दे रखा है आपको, ये देखिए 3 1 4 2, 3 1 4 2, यही हमारा आंसर था। तो सही आंसर 40 में कौन सा हो गया हमारा, third option is the correct answer. ठीक है, चलो टाइडल वॉल्यूम ईआरवी एक एथलीट की दे रखी है, ई एक्सपायरेटरी कैपेसिटी पूछी है जिसकी रेजिडुअल वॉल्यूम 1200 है। एक एक्सरसाइज करने वाला, ठीक है, मेरे जैसा नहीं, एक एक्सरसाइज करने वाला जो है उसमें आपको क्या दे रखा है, ज्वारीय आयतन यानी कि रेजिडुअल वॉल्यूम और निश्वसन सॉरी सॉरी टाइडल वॉल्यूम और एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम दे रखी है 500 और 1000। आरवी 1200 दे रखा है, निश्वसन क्षमता पूछी। अब आरवी आपको कंफ्यूज करने के लिए दे दिया उसने। आप लोग जानते हो एक्सपायरेटरी कैपेसिटी क्या होती है, ईसी क्या होती है, ईसी है सिंपल सी बात है, tidal volume plus ERV. Tidal volume कितनी दे रखी है 500, ईआरवी कितनी है 1000, आंसर कितना आ गया 1500। अब आप पूछोगे सर इस 1200 का क्या करें, तो 1200 का अचार डालेंगे, कुछ भी नहीं करेंगे। कंसेप्ट के साथ रहना है, आपको आंसर पता है, आपको कंसेप्ट पता है कि क्या पूछा है, ईसी पूछा है। अब वो कुछ भी दे देगा यहां पर, तो आपको अपने कॉन्सेप्ट के साथ स्टिक रहना है। क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन जो है वो आपको कंफ्यूज करेगा। एग्जामिनर का 100% जो एम होता है वो यही होता है कि बच्चे का क्वेश्चन गलत हो, ठीक है, ललचाएगा, घुमाएगा, कंफ्यूज करेगा, इन सभी से बच करके सही आंसर तक जाना, ये आपकी मेहनत, आपकी स्किल और क्वेश्चन की प्रैक्टिस है। बिना प्रैक्टिस के आप सोचो कि आप कितना ही याद कर लो, एनसीईआरटी पढ़ लो, कुछ भी पढ़ लो, एग्जाम में आप सही कर दोगे, नहीं। Question practice is the key of success. आपको प्रैक्टिस करनी है। CLC के जो आपको हम लोगों ने पीवाईक्यू जो सक्सेस मंत्रा आपको दिया है, ठीक है, जो जिसमें छह किताबें हैं, फिजिक्स इको हो गई, टेस्ट सीरीज हो गई, वो भी अगर आप लोग पूरी सॉल्व कर जाते हैं तो भी ऐसे क्वेश्चंस आपके बहुत इजीली सॉल्व होने लग जाएंगे, ठीक है। तो प्रैक्टिस करते रहिए, मेन इंपॉर्टेंट चीज है प्रैक्टिस, ठीक है। तो आंसर 1500 हो गया, यानी कि third option is the correct answer. तो 41 में कौन सा आंसर हो गया हमारा? Third option. आगे चलते हैं। ड्यू टू, आप देखिए कितने क्वेश्चन यहां पर रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर से रिलेटेड आए हैं। Due to increasing airborne allergens and pollutant, many people in urban areas are suffering from respiratory disorder causing wheezing. बताऊंगा ये क्यों मैंने हाईलाइट किया। वायु द्वारा उत्पन्न एलर्जन एवं प्रदूषकों के कारण नगरीय स्थानों में काफी व्यक्ति श्वसनी विकार जो घरघराहट उत्पन्न करते हैं इससे पीड़ित है। देखिए ये बात कर रहा है यहां पर अस्थमा की, क्योंकि अस्थमा का एक प्रोमिनेंट कैरेक्टर है वीजिंग साउंड, घरघराहट की आवाज। एक्सेसिव म्यूकस सिक्रेट होने के कारण जो ब्रोंकियोल्स है, ब्रोंकाई है, ये एक तरह से भर जाती है म्यूकस से। तो जब भी हम हवा को छोड़ते हैं तो अजीब सी आवाज आती है, घरघराहट की सी आवाज आती है। तो ये किसकी तरफ इशारा कर रहा है? अस्थमा की तरफ, ठीक है। अब इसमें होता क्या है, ये हो क्यों हो रहा है? रेशेदार ऊतकों के प्रोलिफरेशन व कूपी की भित्ति को क्षति, proliferation of fibrous tissue and damage to the alveolar wall. Alveolar wall damage emphysema में होती है, मैंने बताया था, तो ये ऑप्शन नहीं जाएगा। Reduction in the secretion of surfactant by pneumocyte, pneumocyte के द्वारा पृष्ठ सक्रिय के स्रावण में कमी, नहीं, ये बीमारी फिर दूसरी हो जाती है, ऐसा यहां नहीं होता। बिनाइन ग्रोथ यानी कि नासिका गुहा में श्लेष्मा अस्तर की मामूली वृद्धि, नहीं नहीं गलत हो गया, यहां का नाक का क्या लेन देन था। ये देखिए अस्थमा मिल गया आपको, inflammation of bronchi and bronchiole, श्वसनी एवं श्वसनिकाओं का इन्फ्लामेशन या शोथ जो है वो अस्थमा में हमने पहले भी हाईलाइट किया था इस वाले पॉइंट को फोर्थ ऑप्शन में। तो यहां बात किसकी कर रहा है? अस्थमा की बात कर रहा है, इसीलिए यहां पर आपका जो सही ऑप्शन है वो कौन सा जाएगा 42 के अंदर, fourth option is the correct answer. आगे आ जाओ। Identify the wrong statement with reference to the transport of oxygen. Oxygen के परिवहन के संदर्भ में गलत कथन को पहचानो। कैसे पहचानेंगे? High H plus concentration in alveoli favours the formation of oxyhaemoglobin. नहीं नहीं नहीं, देखो H plus का ज्यादा होना, CO2 का ज्यादा होना, टेम्परेचर का ज्यादा होना, ये सभी दुश्मन हैं। ये चाहते हैं कि ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन का तलाक हो जाए, ये डिसोसिएशन को प्रमोट करते हैं। H plus का कम होना, PCO2 का कम होना, टेम्परेचर का कम होना, PO2 का ज्यादा होना, ये सब दोस्त हैं। ये चाहते हैं कि ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन की शादी हो और क्या बने, ऑक्सी हीमोग्लोबिन। दुश्मन वाले टिश्यू साइड में ज्यादा रहते हैं, दोस्त वाले एल्वियोलाई साइड में ज्यादा रहते हैं। अब ये कह रहे हैं कि H plus की अगर कंसंट्रेशन ज्यादा है तो ऑक्सी हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन फेवर होगा, नहीं, गलत हो गया।
Low PCO2 in alveoli, alveoli में लो PCO2 favour करती है फॉर्मेशन ऑफ ऑक्सीहीमोग्लोबिन, सही बात है। बाइंडिंग ऑफ ऑक्सीजन जो है with haemoglobin is mainly related to, uh, is mainly related to the partial pressure of oxygen, सही बात है, पार्शियल प्रेशर से रिलेटेड है। Partial pressure of CO2 can interfere with O2 binding with haemoglobin, सही बात है। तीन सही है, एक गलत है। पूछा क्या है हमसे? रॉन्ग पूछा है, तो आंसर हमें कहां मिल गया? फर्स्ट ऑप्शन, क्योंकि पहला ऑप्शन क्या है? गलत है। बाकी के आप बहुत अच्छे से जानते ही हैं कि, अ, ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन की जो बाइंडिंग है वो सीओ, ऑक्सीजन के पार्शियल प्रेशर पर मुख्यतः निर्भर करती है, और CO2 का जो आंशिक दाब है वो ऑक्सीजन का जो हीमोग्लोबिन के साथ में परिवहन है उसे प्रभावित करता है। अगर CO2 का आंशिक दाब बढ़ गया तो उन दोनों की जो आपसी, अ, प्यार है वो कम हो जाएगा, ठीक है। और अगर CO2 का आंशिक दाब कम है तो उन दोनों का प्यार बढ़ जाएगा और क्या बन जाएगा? ऑक्सीहीमोग्लोबिन। तो सही आंसर हमें कहां मिल गया? फर्स्ट ऑप्शन। आगे चलते हैं। Select the correct event that occur during inspiration. अब आपको क्या करना है? इवेंट्स को सेलेक्ट करना है जो किसके दौरान होते हैं? इंस्पिरेशन के दौरान होते हैं। तो इसमें देखिए पहला है कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम। अगर आपको सांस को अंदर खींचना है तो आपको आपके थोरेसिक कैविटी के वॉल्यूम को बढ़ाना होगा, जिसके कारण लंग्स की वॉल्यूम भी बढ़े, ताकि लंग्स के अंदर का प्रेशर बाहर के प्रेशर की तुलना में नेगेटिव हो जाए और बाहर से हवा अंदर आ जाए। तो पहली बात हो गई सही, ठीक है। सेकंड पढ़ते हैं, contraction of external intercostal muscle, सही बात है। EICM को कॉन्ट्रैक्ट करोगे तो ऊपर की तरफ उठेगा और जो हमारा डोर्सोवेंट्रल डायमीटर है वो बढ़ेगा, और डायफ्राम को कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो नीचे की तरफ जाने से हमारा एंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर बढ़ेगा और दोनों एक्सिस में डायमीटर के बढ़ने के कारण फाइनली वॉल्यूम इंक्रीज होगी थोरेसिक कैविटी की, जो रिफ्लेक्ट होगी लंग्स की वॉल्यूम के ऊपर और लंग्स की वॉल्यूम इंक्रीज होगी। पल्मोनरी वॉल्यूम डिक्रीज, डिक्रीज थोड़ी बढ़ेगी, इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर इंक्रीज नहीं, प्रेशर इंक्रीज नहीं होगा, क्या होगा? डिक्रीज होगा, तभी तो हवा अंदर आएगी। ये आपको कहां मिल रहे हैं? मतलब सही कौन है? खाली ए सही है, बी सही है, तो ये गलत। ये देखो यहां मिल गया आपको थर्ड ऑप्शन में ए एंड बी, तो सही आंसर कौन सा हो गया 44 में? Third option is the correct answer. आगे चलते हैं। दी पार्शियल प्रेशर्स एमएमएचजी में दे रखे हैं ऑक्सीजन के और कार्बन डाइऑक्साइड के, आ, सही पहचानना, ये भी एकदम फिक्स जो टेबल बनी हुई है वहां से क्वेश्चन आया है तो गलत होना ही नहीं चाहिए। एल्वियोलाई में पूछा है तो एल्वियोलाई में PO2 तो होता है आपका कितना 104 और जो PCO2 होता है ये होता है 40, तो बस 104 और 40 छांटना है हमें, ये आपको फोर्थ ऑप्शन में मिल गया, आंसर हो गया फोर्थ। आगे आ जाओ।
Select the favourable condition required for the formation of oxyhaemoglobin at the alveoli. कूपिकाओं पे आपको ऑक्सीहीमोग्लोबिन बनने के लिए अनुकूल परिस्थितियों का चयन करना है। निम्न PO2 गलत हो गया भाई, कूपिकाओं पे तो PO2 high रहेगा, निम्न तो होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। आगे गलत, आगे पढ़ो ही मत, साफ पहले ही, जब पहले से ही पता चल गया कि गलत है, मतलब ऐसा वाला गलत है कि जिसको दुनिया की कोई भी ताकत आके सही नहीं मान सकती, तो आगे पढ़ना टाइम वेस्ट करने के बराबर है। लो PO2, alveoli पे लो PO2 नहीं होता, ठीक है। आगे चलते हैं। हाई PO2, बिल्कुल सही बात है, उच्च PO2, उच्च PCO2, alveoli पे PCO2 कम है, टिश्यू पे ज्यादा होता है, ठीक है, ये भी गलत हो गया। फिर से लो PO2 बोल दिया, गलत हो गया। फोर्थ पढ़ो, हाई PO2, निम्न PCO2 यानी कि लो PCO2, H plus ion भी कम है, तापमान भी कम है। ये सभी कौन है? दोस्त। ऑक्सीजन का आंशिक दाब ज्यादा हो, PCO2 का आंशिक दाब कम हो, H plus की सांद्रता कम हो, तापमान कम हो, तो ये सभी बन जाते हैं दोस्त। और दोस्त चाहते हैं कि ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन की आपस में शादी हो और क्या बने? ऑक्सी हीमोग्लोबिन बने। तो सही आंसर आपको कहां मिल गया? चौथे ऑप्शन में सही आंसर मिल जाता है। आगे चलते हैं, असर्शन रीजन आ गए भैया, ध्यान से पढ़ना है। देखो एआर, एआर में पता लगाना है, तो ऐसे सोचो कि असर्शन के तुरंत बाद अपने दिमाग में सोचो कि इसका रीजन क्या होना चाहिए। अगर वो रीजन है तो जाओ फिर, ठीक है, उसके साथ में। A person goes to high altitude and experience altitude sickness with symptoms like breathing difficulty and heart palpitation. जब एक व्यक्ति उच्च तंगुता पर जाता है तब वह तंगुता बीमारी के लक्षण जैसे सांस लेने में कठिनाई व हृदय की धड़कनों को महसूस करता है। देखिए बिल्कुल है, अगर आप पहाड़ों पे जाओगे तो आपको एल्टीट्यूड सिकनेस का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि वहां पे मैं सो इसका रीजन पे आ रहा हूं, क्योंकि वहां पे ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कम होता है और ऑक्सीजन की कमी के कारण ये सारे सिम्टम्स आते हैं। तो इसका रीजन क्या बनना चाहिए कि सिम्टम क्यों आ रहे हैं? क्योंकि ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कम है। ड्यू टू लो एटमॉस्फेरिक, अरे ये तो वही आ गया आंसर जो मैंने सोचा था। Due to low atmospheric pressure at high altitude the body does not get sufficient oxygen. सही है रीजन, मैंने भी तो ये सोचा था आपके सामने। असर्शन पढ़ा, दिमाग में रीजन सोचा कि कम होना चाहिए, इस वजह से सिम्टम आते हैं, यही रीजन दे रखा है। तो असर्शन में जो रीजन हमने सोचा अगर वही दे रखा है तो आंसर क्या जाएगा फिर? असर्शन भी सही, रीजन भी सही, करेक्ट एक्सप्लेनेशन। पर ऐसा ऑप्शन एम्स वाले क्वेश्चनों में फर्स्ट में आता था, पर अब एनटीए वाले इसको कहीं पे भी डाल सकते हैं। तो ऐसे में ऑप्शन पढ़ो आप लोग, सीधे फर्स्ट मत लगाओ। If both A and R are true but R is not the correct explanation of A, गलत बात हो गई, करेक्ट, करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। Both A and R are true and R is the correct explanation of A. तो सही आंसर कहां मिला 47 का? फोर्थ ऑप्शन में। अगर इसको एम्स वाली गाइडलाइन के हिसाब से करते तो फर्स्ट लगा देते, assertion true, reason true, reason correct explanation, answer हो जाता गलत।
ठीक है, तो एनटीए के पेपर में ऑप्शन को पढ़ना है, सारे ऑप्शन को पढ़ना है। ठीक है, कुछ ऑप्शन को हो सकता है जल्दी पढ़ना है, कुछ ऑप्शन को टाइम लगा के पढ़ना है, डिपेंड करेगा क्वेश्चन पर। Which of the following is not the function of conducting part of respiratory system? देखिए दो प्रकार के पार्ट है हमारे पाथवे में, एक का काम है कंडक्शन, जो हवा को ला रहा है ले जा रहा है, और एक का काम है एक्सचेंज करवाना, गैसेस एक्सचेंज। अब ये क्या पूछ रहा है कि, अ, कंडक्टिंग पार्ट का कौन सा फंक्शन नहीं है। अंतःश्वसित वायु को आर्द्र करता है, इनहेल्ड एयर को ह्यूमिफाइड करता है, बिल्कुल सही बात है। बाहर की जो हवा है उसे जब आप इनहेल करोगे तो उसमें वाटर वेपर्स मिक्स हो जाएंगे और वो मॉइस्ट हो जाएगी, तो ये काम किसका है? कंडक्टिंग पार्ट का, सही बात है। टेम्परेचर जो हम है इनहेल्ड एयर का उसको बॉडी टेम्परेचर के बराबर लाना, ये काम भी कंडक्टिंग पार्ट का है। Provide surface for the diffusion of O2 and CO2, ये बात हो गई सरासर गलत, क्योंकि O2 और CO2 का डिफ्यूजन एक्सचेंज पार्ट वाले पार्ट में होगा, कहां नहीं होगा, कंडक्टिंग पार्ट में नहीं होगा, तो ये उसका काम नहीं है, यही हमसे पूछा था, तो सही आंसर थर्ड में मिल गया। इनहेल्ड एयर को साफ करता है फॉरेन पार्टिकल से, ये काम भी कंडक्टिंग का है, नहीं पूछा था तो थर्ड ऑप्शन पे नहीं आ गया। आगे चलते हैं। Under normal physiological condition in human being every 100 ml of oxygenated blood can deliver. देखिए जब नॉर्मल परिस्थितियां हैं तो इस ट्रिक को याद रख लो, कितनी ml देगा? 5 ml किसको देगा? टिश्यू को, यानी 100 ml blood अपने साथ में ला रहा है 20 ml oxygen, normal condition में 5 ml tissue को देगा और वो 15 ml reserve के तौर पर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में रह जाएगी। अगर वहीं कोई व्यक्ति एक्सरसाइज करता हो तो फिर कहानी उल्टी हो जाएगी, तब 15 ml tissues को देगा और 5 ml को होल्ड करेगा। अभी नॉर्मल कंडीशन के बारे में पूछा है तो आंसर चला जाएगा फर्स्ट ऑप्शन, यानी कितनी देगा? 5 ml देगा। आगे आ जाओ। Identify the region of human brain which has the pneumotaxic center that alters respiratory rate by reducing duration of inspiration. मनुष्य मस्तिष्क के उस भाग को पहचानिए जिसमें न्यूमोटैक्सिक केंद्र होता है जो कि अंतःश्वसन की समयावधि को कम कर श्वसन दर में बदलाव करता है। तो अगर मैं बात करूं तो न्यूमोटैक्सिक सेंटर पाया जाता है पोन्स वेरोलाई में। किसमें? पोन्स में। तो पोन्स हमें फोर्थ ऑप्शन में दे रखा है, इसलिए आंसर क्या चला गया? फोर्थ ऑप्शन। आगे आ जाओ। Which of the following statement are correct with respect to vital capacity? VC की बात कर रहे हैं, आरवी जिसमें नहीं होती, ये ध्यान रखना आप लोग। तो देखिए इसमें ईआरवी, टीवी, आईआरवी, सही बात है, ईआरवी भी होती है, टीवी भी होती है, आईआरवी भी होती है।
B, total volume of air a person can inspire after normal expiration. नहीं, नॉर्मल एक्सपिरेशन के बाद तो जो पर्सन इंस्पायर करेगा टोटल वॉल्यूम वो तो इंस्पायरेटरी कैपेसिटी हो जाएगी। फोर्स्ड एक्सपिरेशन के बाद बोलता तो हम मान सकते थे, तो ये गलत हो गया। The maximum volume of air person can breathe in after forced expiration. मान लो कि मैंने फोर्स्ड एक्सपिरेशन किया तो मैंने क्या बाहर निकाल दी, ईआरवी। अब मैं क्या क्या इंस्पायर कर सकता हूं, मैक्सिमम वॉल्यूम किस किस को इंस्पायर कर सकता हूं, सॉरी मैक्सिमम वॉल्यूम मैं कौन किसको इंस्पायर कर सकता हूं, तो एक तो जो मैंने फोर्स बाहर निकाली है ईआरवी को ले सकता हूं, एक टीवी को ले सकता हूं और एक आईआरवी को ले सकता हूं। तो यही बात हो गई, maximum volume of a air a person can breathe in after forced expiration. तो ये बात भी वीसी से रिलेटेड है, उसी को हम क्या कहते हैं, वीसी कहते हैं। It include ERV, R, RV तो आता ही नहीं है, गलत हो गया। The maximum volume of air a person can breathe out after a forced inspiration, ये बात भी सही हो गई। मान लो कि किसी व्यक्ति ने फोर्स्ड इंस्पिरेशन कर लिया, अब वो मैक्सिमम हवा क्या निकाल सकता है बाहर, आईआरवी निकाल सकता है, टीवी निकाल सकता है, और फोर्स्ड एक्सपिरेशन करे तो ईआरवी भी निकाल सकता है, मतलब ये तीनों निकाल सकता है, तीनों का टोटल ही क्या है, वीसी। तो बात सही हो गई, ये बात भी सही हो गई। अब आपको छांटना है मोस्ट अप्रोप्रिएट, तो आंसर हो गया ए सी ई। ए सी ई हमें फर्स्ट ऑप्शन में दे रखा है, तो 51 में हमारा सही आंसर कहां पे आ जाएगा, first option is the correct answer. तो ये सारे क्वेश्चंस थे, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा और आपको कुछ इससे फायदा मिला होगा, ठीक है। बाकी CLC का जो यूट्यूब चैनल है इसे आप सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। ऐसे ही वीडियोस CLC आपके लिए लेकर आती रहेगी, कभी GURUNEETi के फॉर्म में हो गया, कभी किसी और फॉर्म में हो गया, जिसका आपको एग्जाम में बहुत फायदा होगा, ठीक है। धन्यवाद।